Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmaceutics का नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 5, जो कि एक्चुअली कई सारे चैप्टर्स, अगर आप बी फार्मा जब करेंगे या उसका सिलेबस उठा के देखेंगे तो ये सारे चैप्टर्स ना उसमें अलग-अलग दे रखे हैं, यहाँ पे सारे कंबाइंड कर दिए हैं, है ना। हमको देखने में लगता है कि pharmaceutics में केवल 7 चैप्टर्स हैं, but actually chapter number 5 अपने आप में बहुत बड़ा चैप्टर है, ठीक है ना। pharmaceutical dosage form है एक्चुअली ये, कि फार्मेसी में अपने जो फार्मास्यूटिकल्स में डोज, डोज मतलब समझते हो ना क्या होता है? डोज मतलब क्या होता है? डोज मतलब हमें किसी को दवा देनी है, 10 मिलीग्राम, 500 मिलीग्राम जब मार्केट में मेडिसिन आती है, ठीक है, वो होगी डोज कि किसी को ठीक करने के लिए 500 एमजी सुबह शाम खानी है। फिर फॉर्म किस रूप में दे, कैप्सूल के रूप में दे दें, आ, उसके रूप में दे दें, क्या कहते हैं, टैबलेट के रूप में दे दें, या फिर सोल्यूशन के रूप में दें, इंजेक्शन लगा करके दें, कैसे दें, दैट इज कॉल्ड फॉर्म, किस रूप में देना है। तो डोज और उसकी फॉर्म, डोज देनी है 10 एम जी, 50 एम जी, 100 एम जी, किस रूप में देनी है, आ, 50, आ, टैबलेट के रूप में देनी है, सिरप के रूप में देनी है, इंजेक्शन के रूप में देनी है, किस रूप में देनी है। तो बात क्लियर होगी। फार्मास्यूटिकल यानी कि हमारी फार्मेसी में इस्तेमाल होने वाले फार्मास्यूटिकल्स क्या होती हैं, वो सारी चीजें जो पेशेंट को ठीक करने के लिए इस्तेमाल होती हैं। डोजेस, फॉर्म, क्लियर हो गया। तो ऑब्वियसली बात है, हम सबको पता है मोटा मोटा क्या है, टैबलेट है, ठीक है। फिर कौन आते हैं, यानी कि मोटा मोटा बात करें तो सॉलिड फॉर्म आती है टैबलेट कैप्सूल टाइप में, लिक्विड फॉर्म आती है, सेमी सॉलिड जेल फॉर्म आती है, और सस्पेंशन, अ, ओरल फॉर्म मतलब लिक्विड की फॉर्म आ जाती है। तो बेसिकली अगर हम स्टेट वाइज बात करें तो, अ, चार तरह की फॉर्म आ जाती है हमारे पास। अपने सिलेबस में स्टार्टिंग हो रही है टैबलेट से, ठीक है ना। वहां पे इवन pharmaceutical dosage form जो पीसीआई का सिलेबस देखो तो वहां पे ये भी मेंशन नहीं है कि ये pharmaceutical dosage form है, केवल डायरेक्ट लिख दिया है टैबलेट। क्लियर है? मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी हम लोग पढ़ने क्या जा रहे हैं, कितनी दवाई देनी है, डोज, और किस रूप में देनी है, टैबलेट या कैप्सूल या सिरप के रूप में, दैट इज फॉर्म। तो डोज की फॉर्म पढ़ने जा रहे हैं और टैबलेट पढ़ेंगे। टैबलेट में भी बहुत बड़ा है टैबलेट अपने आप में। हमारे सिलेबस में केवल कोटेड, अनकोटेड और मॉडिफाइड रूप है। तो टोटल इसके मैं बता दूं 3 पार्ट होने वाले हैं। टोटल कितने पार्ट होने वाले हैं, ठीक है, टोटल tablets के 3 पार्ट्स हैं। ये पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 है ना। ये थोड़ा सा बड़ा रहेगा, आगे वाले पार्ट थोड़े छोटे छोटे रहेंगे, क्योंकि एक ही में करता तो लेक्चर फिर बहुत लंबा हो जाता है। स्टार्ट करें, चलो आ जाओ, ठीक है। तो अपन लोग स्टार्ट, स्टार्ट करते हैं। तो क्या है pharmaceutical dosage form, डेफिनेशन की बात करें अगर हम लोग, तो डेफिनेशन क्या कह रही है, dosage forms are the means, dosage form वो मीन्स है, तरीका है जिसके द्वारा बाय विच ड्रग मॉलिक्यूल्स जो दवाई है आर डिलीवर्ड दी जाती है टू साइट ऑफ एक्शन, जहां पे उसे काम करना है with in the body. Simple भाषा है, अपने रूप में लिख लो। dosage form क्या है? एक तरीका है जिसके माध्यम से हम लोग ड्रग मॉलिक्यूल को, दवाई को, मेडिसिन को डिलीवर कर रहे हैं कि वो बॉडी में अपनी जगह पे जाके काम करे। सिंपल। इसके और तमाम डेफिनेशन है, जो सिंपल लगे वो याद कर लेना। सिंपल सी बात ये आ गई। क्यों जरूरत है? जरूरत इसलिए है, डोज की फॉर्म तय नहीं करेंगे। मान लो ऐसे पाउडर भर के है कि हाँ भैया लो पुड़िया ऐसे चम्मच से निकाल दिया तो पता नहीं किसी को देना है 500 सौ एमजी, जा रहा है 400 एमजी या जा रहा है 200 एमजी। या अगर मान लो पाउडर को ही हम लोग वेट कर करके भी देंगे तो थोड़ा सा बड़ा हेक्टिक वर्क हो जाएगा। हर बारी 100 पेशेंट है, फटाफट देना है, वेट करना है, पाउडर है कई बार उड़ जाएगा, मान लो पाउडर बना के रख भी लिया हमने, है ना, उसका सिरप सस्पेंशन सॉल्यूशन कुछ बनाया नहीं तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी। तो हम चाहते हैं कि एक्यूरेट जाए, 500 एमजी मतलब 500 एमजी ही जाए, तो एक्यूरेट, एक्यूरेट डोज देना चाहते हैं, इसके लिए हमें इसकी जरूरत पड़ेगी। देन प्रोटेक्शन, ठीक है ना, कलर चेंज कर लेते हैं, इसको कर लेते हैं yellow. Protection, coated tablet, sealed ampoules, है ना, हम उसको प्रोटेक्शन देना चाहते हैं कि कोई हवा वगैरह या मॉइस्चर वगैरह ना लग जाए उसको, ठीक है। अब प्रोटेक्शन फ्रॉम गैस्ट्रिक जूस, हम लोग जब एंटेरिक कोटेड की बात करते हैं तो गैस्ट्रिक जूस का प्रोटेक्शन देते हैं हम लोग। देन बात करें मास्किंग टेस्ट, हमको कई बार क्या होता है, पाउडर या जो मेडिसिन आई है क्रूड ड्रग, वो बड़ा कड़वी होती है, गंदी स्मेल होती है, उसको छुपाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो dosage form की हमें जरूरत क्यों पड़ती है, इन सब चीजों के लिए पड़ती है। Placement of drugs within the body tissue, हम चाहते हैं कि जो ड्रग है वो बॉडी टिश्यू तक पहुंच जाए। तो अगर जनरल कई बार हम ऐसी कच्चा खा लेंगे तो कई बार होता है कि नहीं पहुंचता है, पेट या इंटेस्टाइन में कहीं किसी पर्टिकुलर जगह पे जाकर के वो दवा डिस्ट्रॉय हो जाती है। सस्टेन रिलीज, हम चाहते हैं कि दवा धीरे धीरे बॉडी में रिलीज हो, एकदम से रिलीज ना हो। कंट्रोल रिलीज, हम चाहते हैं कि कंट्रोल वे में पर सेकेंड इतनी ही दवा बॉडी में रिलीज हो, ठीक है। ऑप्टिमल ड्रग एक्शन, ड्रग का एक्शन ऑप्टिमल हो जाए। और insertion of drug into body cavities, जैसे कि हमको अगर जरूरत है कि भाई मान लो एनस है या वेजाइना है, ठीक है, तो हम चाहते हैं वहीं पे इंफेक्शन है तो पूरी बॉडी में दवा डाल के क्या करेंगे, सीधा उसी जगह पे दवा पहुंचे हमारी। Use of desired vehicle for insoluble drug, बहुत से ड्रग इनसॉल्युबल होते हैं तो हम उनको एक ऐसे व्हीकल, ऐसे सॉल्वेंट में डिसॉल्व कर पा-, करते हैं जिससे कि वो इजीली डिसॉल्व हो जाए और हमारी बॉडी के अंदर पहुंच सके। बात समझ में आई, ठीक है। तो dosage form का स्टार्टिंग में इंट्रो कि dosage form है क्या। अब dosage form का और थोड़ा सा इंट्रो देख ले हम लोग। तो क्लासिफिकेशन ऑफ dosage form की बात करें तो dosage form को हम रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के हिसाब से क्लासिफाई कर सकते हैं। Physical state, solid, liquid, gas किस टाइप से है उसके हिसाब से इसे क्लासिफाई कर सकते हैं, ठीक है।
Then site of application, कहां पे उसे अप्लाई करना है और कैसे उसे यूज करना है। तो कई तरीके से हम इसको क्लासिफाई कर सकते हैं। तो मोटा मोटा अगर मैं बात करूं यहां पर, तो पहले हम लोग बात करें अगर रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के हिसाब से, तो देख सकते हैं ओरल, पेरेंटरल, ओरल में पाउडर भी आते हैं, tablet, capsule, suspension, solution, emulsion, elixir, syrup, ठीक है, मैग्मास, कैशेट, जेल, पिल्स, ये सब चीजें आ जाती हैं। पेरेंटरल की बात करें, सॉल्यूशन, सस्पेंशन और इमल्शन आ जाते हैं। ट्रांसडर्मल, ठीक है, डर्मा जो हमारी स्किन होती है उसके आर पार, ऑइंटमेंट्स है, powder, cream, lotion, paste, plasters आ जाता है। देन बात करें इंट्राऑक्यूलर, आंखों की बात करें तो सॉल्यूशन, सस्पेंशन और ऑइंटमेंट आ जाते हैं। देन सबलिंगुअल टैबलेट, लॉजेंजेस आ जाएंगी, ये पढ़ेंगे अभी हम लोग। वेजाइनल की बात करें, सपोजिटरीज, टैबलेट, ऑइंटमेंट, क्रीम और डाउचेस, ठीक है। कंजक्टिवाइल की बात करें, यानी ये भी कहीं ना कहीं आंखों के लिए हो गया, तो ऑइंटमेंट हो गया। इंट्रा रेस्पिरेटरी में एरोसोल का इस्तेमाल करते हैं, पंप वगैरह जब हम लोग लेते हैं, तो रेक्टली साइट ऑफ एक्शन के हिसाब से, ठीक है ना, यूरेथ्रल में सपोजिटरी आ गई। अब ये क्या क्या चीजें क्या क्या होती है समझने को बात की बात है। फिलहाल अभी हमारे पास क्या है, मेन क्या फोकस करना है हमको, इसका देख लें किस आधार पर हम इसे क्लासिफाई कर रहे हैं। देन आगे देखें इसको अगर हम लोग, तो physical form, solid, semi solid, liquid और गैसेस, तीन तरीके के, चार तरीके से होती हैं, ठीक है ना। फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री तुम लोग पढ़ते चले आ रहे होगे, उसमें तुम लोग देख ही रहे होगे, या तो टैबलेट वगैरह रहती है या क्रीम वगैरह रहेगा, लिक्विड में क्या रहेगा, सिरप वगैरह आ जाता है, इमल्शन वगैरह आ जाता है, और गैसेस में इनहेलर और एरोसोल्स वगैरह आ जाते हैं। तो ये ठीक है ना, फिजिकल फॉर्म के आधार पर हम लोग यूज कर सकते हैं, ठीक है। बाकी पूरा याद करना नहीं है, इसी में एक एक दो दो एग्जाम्पल या आगे एम एल डी एफ इतना आगे जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। केवल सॉलिड बेस के आधार पर इसके एग्जाम्पल्स तुम लोग लिख दोगे, ठीक है। ये सब इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, अगर करते हो या तो वाला लिख दो या याला लिख दो अगर पूछता है तो। साइट ऑफ एप्लीकेशन, स्किन पे काम करना है कि आई पे, कि टूथ पे, दांत में, कि हाथ में, कि फुट पे, कि हेयर पे, कि नेसल पे, तो उसके हिसाब से क्रीम के नाम दे रखे हैं, ठीक है। किस साइट, किस जगह पे ड्रग का काम होना उसके आधार पर हम क्लासिफाई कर सकते हैं, या यूजेस इंटरनल या एक्सटर्नल। तो इंटरनल में ऑल प्रिपरेशन एक्सेप्ट एक्सटर्नल और एक्सटर्नल में ऑल प्रिपरेशन एक्सेप्ट इंटरनल, हम इस तरह से कर सकते हैं। खैर, तो इस बेसिस पे हम लोग कई तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं डोजेस फॉर्म को। तो बेसिकली सबसे अच्छा जो माना जाता है वो यही है अपने पास, एक तो ये है physical form solid liquid gas, और दूसरा अगर कभी आता है तो केवल ये दो ही देना, रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन वाला, चारों याद हो या अच्छी बात है, और फिजिकल फॉर्म के आधार पर ये दो ही क्लासिफिकेशन करना और दूसरी क्लासिफिकेशन मत करना। दो नंबर का आएगा क्वेश्चन आएगा ज्यादा ज्यादा, तो बहुत ज्यादा हमें जरूरत यहां पर नहीं है, ठीक है। बात बाकी डस्टिंग पाउडर, जेल्स, पेस्ट, ये सब तुम लोगों को पता है, तुम्हारे घर में कभी ना कभी इस्तेमाल चीजें हुई हैं, तो तुम लोगों को इसका आइडिया अंदर एग्जांपल पढ़ोगे तो आइडिया लग जाएगा, ठीक है। माउथ वॉश जैसे वगैरह, स्प्रे, आई लोशन, सब पता है तुमको, केवल ये समझना था किस किस रूप में होते हैं ये। क्लियर होगी बातें। अब आ जाते हैं अपने टैबलेट, जो कि स्पेशली मेंशन है अपने कोर्स में। तो हमें समझना था ऐसा टैबलेट है क्या। तो टैबलेट क्या है, pharmaceutical dosage form है। Pharmaceutical dosage form, pharmaceutical dosage form में भी सॉलिड फॉर्म है। कौन सी फॉर्म है? सॉलिड फॉर्म है ना, फिजिकल स्टेट का आधार पर अगर हम बात करें। इंट्रोडक्शन की बात कर लें अगर हम लोग, तो देखो क्या है, क्या कह रहा है, सॉलिड मेडिकामेंट्स, जो सॉलिड मेडिकामेंट्स होते हैं, सॉलिड है ना, सॉलिड वाले आधार पर बात कर रहे हैं, मे बी एडमिनिस्टर्ड, एडमिनिस्टर्ड मतलब समझते ही मैं पहले ही बता चुका हूं, मतलब किसी के द्वारा दिया जाना। कौन देता है? डॉक्टर के द्वारा लिखा जाता है। May be administered orally और एज पाउडर, है ना, पाउडर के रूप में या ओरली हम लोग उसको लेते हैं। पिल्स, टैबलेट को पिल्स भी बोल देते हैं, कैशेस, कैप्सूल्स और टैबलेट। जो सॉलिड मेडिकामेंट्स है, सॉलिड फॉर्म है दवाई की, उसको हम लोग पाउडर, पिल्स, कैशे, कैप्सूल और टैबलेट के रूप में रहते हैं। बता दिया सॉलिड के बारे में बात बता दी यहाँ पर, जो मैंने कहा था कि इसका एक सॉलिड रूप है, दवाई देने का एक तरीका है जिसमें हम सॉलिड इस्तेमाल करते हैं, दवाई की सॉलिड रूप इस्तेमाल करते हैं। अब these doses form contain a quantity of drug, in doses के अंदर दवाई की कुछ क्वांटिटी होती है which is given as single unit, जिसको एक ही बार में खानी होती है, सिंगल यूनिट है ना, अगर 50 एमजी या 100 एमजी है तो एक ही बार में खानी है, ठीक है। And they are collectively, collectively known as आना चाहिए था, collectively known as solid unit dosage form. इनको हम लोग कलेक्टिवली क्या बोल देते हैं? Solid unit dosage form. अब solid unit, solid dosage form बात समझ में आ रही होगी, हमने पीछे क्लासिफाई किया था क्या क्या, सॉलिड, सेमी सॉलिड, लिक्विड और गैसेस। तो यहां पर टैबलेट को सॉलिड के आधार पर एक्सप्लेन किया जा रहा है, उसको डिफाइन करने की कोशिश की जा रही है। बात समझ में आ रही है? ठीक है। तो सॉलिड यूनिट dosage form है या सॉलिड dosage form है टैबलेट हमारी। A tablet also known as pill is a pharmaceutical oral dosage form या ओरल सॉलिड dosage form और सॉलिड यूनिट dosage form. तो दवाई टैबलेट क्या होती है? एक फार्मास्यूटिकल ओरल dosage form है। तो हमको उसके लिए पहले क्या समझाना होगा कि फार्मास्यूटिकल डोजेस फॉर्म्स क्या होती हैं। तो dosage form के लिए ऊपर वाली डेफिनेशन और फिर उसके अंदर हमारे एग्जांपल कौन आती है? टैबलेट। टैबलेट कौन सी आ गई? ओरल। रूट के आधार पर किस रूट से लिया जा रहा है उसके आधार पर ओरल, उसका क्या रूप है सॉलिड लिक्विड गैस, उसके आधार पर सॉलिड। तो दोनों तरीके से यहां क्लासिफाई, क्लासिफाई के आधार पर यहां पर उसी का डिफाइन कर दिया जा रहा है। बात समझ में आ रही होगी? ओके, इसीलिए उसको पहले समझाया मैंने ताकि यहां पर ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत ना पड़े कि इन शब्दों का मतलब क्या है। क्लियर होगी बातें? Now tablet is defined as compressed, obviously बात है पाउडर होता है उसे हम कंप्रेस करते हैं। सॉलिड dosage form, अब बार बार ये वर्ड आ रहा है सॉलिड dosage form, तो dosage form समझ में आ गया, solid dosage form containing medicament, जिसके अंदर दवाई होती है विद और विदाउट एक्सीपिएंट्स। एक्सीपिएंट्स क्या होता है? जो मेन दवाई के अलावा बाइंडर्स हैं, डाइल्यूएंट्स हैं, ग्लाइडेंट हैं, ठीक है, डिसइंटीग्रेंट्स हैं जो दवाई को तोड़ने का काम करते हैं पेट के अंदर जाकर के। तो ये सब चीजें जो एक्स्ट्रा डाली जाती है उनको हम लोग क्या बोलते हैं? एक्सीपिएंट्स। मेन दवाई के अलावा, लिख लो चाहो तो हिंदी, मेन ड्रग के अलावा जितनी भी एक्स्ट्रा चीज डाली जाती है वो सब एक्सीपिएंट्स होती हैं।
अब अकॉर्डिंग टू इंडियन फार्माकोपिया, आईपी की बात करें अगर हम लोग, फार्मास्यूटिकल tablets आर, ये आ गई आईपी की डेफिनेशन आ रही है यहाँ पर हमारे पास। किसकी डेफिनेशन आ रही है? आईपी की डेफिनेशन। तो कहीं ना कहीं ऊपर एक्सप्लेनेशन है, डेफिनेशन वो लिखो ये लिखो, फर्क नहीं पड़ता, आईपी की लिखो और अच्छी बात है। फार्मास्यूटिकल tablets आर सॉलिड, सॉलिड होती हैं, फ्लैट होती हैं और बाय कॉन्वेक्स, हल्की से कई बार है ना मुड़ी हुई रहती है, इस, इस, इस तरह शेप में रहती है, बाय कॉन्वेक्स, ठीक है। सॉलिड बाय कॉन्वेक्स डिशेस है ना, प्लेट नुमा शेप में रहती है। Unit dosage form prepared by, जो प्रिपेयर की जाती है कंप्रेसिंग अ ड्रग और अ मिक्सचर ऑफ ड्रग, है ना, या तो एक सिंगल ड्रग को कंप्रेस कर दिया जाएगा या मिक्सचर ऑफ ड्रग को कंप्रेस करते हैं विद और विदाउट डाइल्यूएंट, ठीक है, डाइल्यूएंट के साथ या बिना डाइल्यूएंट्स के। अब डाइल्यूएंट्स क्या आगे डिटेल में समझेंगे अभी हम लोग। They vary in shape and differ greatly in size, इनका शेप और साइज काफी ज्यादा अलग-अलग होता है। बहुत सारी टैबलेट होती है, कोई छोटी है कोई बड़ी है, है ना, अलग-अलग होता है। एंड वेट सबका अलग, वेट भी अलग-अलग है, कोई 10 एमजी की है कोई 20 एमजी की है। Depending upon amount of medicinal substance and the intended mode of administration, कि उसका कितना अमाउंट है, वेट किस पे डिपेंड करेगा कि हमको उसके अंदर कितनी दवाई रखनी है, 50 एमजी 100 एमजी, और किस मोड में उसको दी जाएगी। जैसे कि अगर टैबलेट होगी तो ज्यादा बड़ी नहीं होती है, लेकिन वही सपोजिटरी होगी जो वेजाइना या एनस में रखी जाती है वो थोड़ी सी काफी बड़ी होती है, लगभग इतनी बड़ी है, पेन की साइज, साइज शेप की हो सकती है, इतनी बड़ी, ठीक है। तो ये आ गई अपनी आईपी की डेफिनेशन। तो जो तुम्हें पसंद हो या इन सब में से मिक्सअप करके अपना लिखना चाहते हो तो एक डेफिनेशन बना के लिख सकते हो, ठीक है। समझाने के अलग-अलग तरीके। यहाँ पे क्यों अच्छा है, यहाँ पे शेप साइज सब कुछ मेंशन कर दिया गया है, वेट सब कुछ मेंशन है, उसका सॉलिड है ना, टैबलेट मेंशन करोगे तो क्या है, उसका डोजेस का फॉर्म मेंशन करोगे कि वो सॉलिड है कि ओरल है, कैसे लिया जा रहा है, प्लस उसका वेट आ गया, ठीक है, प्रिपरेशन आ गई, इसमें प्रिपेयर कैसे कर रहे हैं, कंप्रेसिंग, तो, तो इसके अंदर सारी चीजें मेंशन है एक टैबलेट को, उसके क्या होती क्या है, कैसे बनती है, कैसे दी जाती है, सारी चीजें इस वाली डेफिनेशन में कवर्ड होती हैं, इसीलिए ये अच्छी डेफिनेशन मानी जाती है। क्लियर है? आगे आते हैं, ये इंट्रो वाला पार्ट चल रहा है अभी। It is the most popular dosage form and 70% of total medicine are dispensed in the form of tablet. जितनी भी dosage form है, चार तरह की हमने ऊपर देखी थी पीछे, मतलब सॉलिड, सेमी सॉलिड, ठीक है, लिक्विड और एरोसॉल। उसमें सबसे ज्यादा पॉपुलर tablets ही हैं, इजी होती हैं, बनना आसान होता है, सस्ती होती हैं। टोटल मेडिकेशन में 70% इसी रूप में दवाइयां दी जाती हैं। All medicaments are available in the tablet form except where it is difficult to formulate और एडमिनिस्टर। हर चीज में टैबलेट, हर कोई मेडिसिन उसकी टैबलेट अवेलेबल होगी, बशर्ते ऐसा ना हो कि उसे बनाना मुश्किल हो और उसको देना मुश्किल हो। अगर ऐसी कोई कंडीशन है जहां पे मान लो डोज बहुत ज्यादा है, इंजेक्शन पांच पांच एम एल के उसमें है ना, पांच पांच ग्राम मिलाया जाता है, तो ऐसी सिचुएशन में क्या है, फिर हम टैबलेट उतनी हैवी नहीं बना सकते, तब हमको किसी और मीडियम में जाना पड़ता है, ठीक है। मान लो भाप ही देनी है किसी को तो वहाँ टैबलेट क्या करेगी, है ना, लंग्स में पहुंचाना भाप देकर तो वहाँ टैबलेट पॉसिबल नहीं है। तो बहुत सारी सिचुएशन ऐसी है जहां पर टैबलेट का बनाना पॉसिबल नहीं है या टैबलेट को उस तरीके से हम दे नहीं सकते जिस तरीके से देना चाहते हैं, है ना, तो वहां पे हम टैबलेट नहीं बनाते, बाद बाकी सब जगह हमारी टैबलेट बन जाती है। Tablets are prepared either by moulding और कंप्रेस, है ना, या तो कंप्रेस करेंगे या मोल्डिंग है ना, उसे मोल्ड शेप वगैरह देते हैं करके, ठीक है, मोल्ड करना है, सांचे में ढाल करके बनाना। The excipient can include diluent, जो इसके अंदर एक्सिपिएंट यूज होते हैं, डाइल्यूएंट हैं, बाइंडर्स हैं, सबको बारी बारी से अभी हम डिस्कस करेंगे। ग्रेनुलेटिंग एजेंट्स हैं, ग्लाइडेंट है, क्या होते हैं अभी देखेंगे हम लोग। लुब्रिकेंट्स है to ensure efficient tableting, disintegration, disintegrants to promote tablet breakup, ठीक है। अच्छा, जो जो यहाँ मेंशन है उसको हम देख लेते हैं। ग्लाइडेंट है, ग्लाइडेंट क्या करता है, फ्लो, फ्लो यानी कि इजीली फ्लो। जैसे मैंने तुम्हें बताया था घर में अगर तो आपके चीनी है या नमक है, उसको जब आप गिराते हो तो बड़ा इजीली फ्लो करता है, तो वो फ्लो लेके आता है ये, वो मिलाने की वजह से। लुब्रिकेंट चिकनापन लेके आएंगे जिससे कि टैबलेटिंग चिपके अच्छे से। डिसइंटीग्रेंट्स पेट में जाके टैबलेट टूट जाए पूरी पूरी, ऐसा ना हो कि टैबलेट बनी रहे और फिर वो निकल जाए, तो वो भी दिक्कत है। डिसइंटीग्रेंट इसलिए इस्तेमाल होता है। Disintegrant to promote tablet breakup in the digestive tract. Sweeteners मीठापन लेके आते हैं, flavours to enhance taste and pigments, pigments होते हैं colours to make the tablet visually attractive, जिससे कि tablets क्या है विजुअली दिखने में काफी अच्छी लगती है, अट्रैक्टिव लगती है ना। लाल पीली टैबलेट होते हैं बच्चे बड़े मन से खा लेते हैं। In visual identification of unknown tablet, एक तो देखने में अच्छी लगती है, या एड इन, एड मतलब हेल्प करता है in visual identification of unknown tablet. मान लो डॉक्टर ने तुम्हें चार टैबलेट लिखी है, ठीक है ना, तो अब भाई कोई इंसान अनपढ़ है तो उसमें क्या बोलेगा डॉक्टर, बोलेगा लाल वाली सुबह खाना, हरी वाली दोपहर में खाना और सफेद वाली शाम को खा लेना। तो जो अनपढ़ लोग हैं, पढ़े लिखे नहीं, उनके लिए कलर काफी हेल्पफुल हो जाता है। अच्छा डॉक्टर साहब ने कही थी लाल पहले खानी है, बात समझ में आ रही है। तो एड इन विजुअल आइडेंटिफिकेशन, आंखों से देख के पहचान सके। ओके, पॉलीमर कोटिंग बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है। देखो इसमें इंट्रो में सारी चीजें कवर की जाएंगी, फिर हम बारी बारी डिटेल में ही पढ़ेंगे। Polymer coating is often applied to make the tablet smoother, ठीक है, पॉलीमर की कोटिंग की जाती है। पॉलीमर पता ना, एक पॉलीमर्स क्या होते हैं, ज्यादातर कार्बोहाइड्रेट्स के पॉलीमर्स होते हैं, उसकी कोटिंग कर दी जाती है जिससे कि टैबलेट चिकनी हो जाती है एकदम से, एंड इजियर टू स्वेलो। और जब चिकनी होगी तो गले में से आराम से निकल, आ, निगली जा सकती है। To control the release rate of the active ingredient. कई बार हम कोटिंग इसलिए भी करते हैं कि हम चाहते हैं कि पेट के अंदर जाकर के या इंटेस्टाइन में पहुंच करके टैबलेट एकदम से ना घुल जाए, थोड़ी थोड़ी करके घुले। To make it more resistant to the environment, है ना, एक्सटेंडिंग इट्स सेल्फ लाइफ, यानी कि हम चाहते हैं कि कोटिंग रहेगी तो डायरेक्ट ऑक्सीजन या हीट उसके ऊपर असर नहीं डाल पाएगी, तो उसकी सेल्फ लाइफ यानी कि एक्सपायरी हम बढ़ा सकते हैं। और to enhance the tablet appearance, और कोटिंग से क्या होता है, उसका अपीयरेंस बढ़ जाता है, अच्छी लगती है देखने में।
Okay, medicinal tablets were originally made in the shape of disc. शुरुआत में ये शेप ऑफ डिस्क है ना, डिस्क शेप में आती थी, but are now made in many shapes and colour to help distinguish different medicine. But आजकल बहुत सारे शेप साइजेस में आ रही है, साइज नहीं कहेंगे, शेप्स में आ रही है और कलर्स में आ रही है, जिससे कि उसे पहचानना हमको आसान हो जाता है। Tablets आर ऑफन इम्प्रिंटेड, उसके ऊपर छपाई होती है, कंपनी का ब्रांड का नाम होता है, with symbol, letters and number which allow them to be identified, जिससे उसे पहचानना आसान होता है। और a groove to allow splitting by hand, और ग्रूव, ग्रूव मतलब एक खांचा होता है टैबलेट के बीचा बीच में, देखा होगा, ताकि टूट जाए आसानी से अगर तोड़ने की नौबत आए तो। Sizes of tablets to be swallowed range from few millimetre to about centimetre. Size की बात करें तो कुछ मिलीमीटर से लेकर के कुछ सेंटीमीटर तक, 2-3 सेंटीमीटर तक का रहता है जो खाने वाली टैबलेट होती है, वहां तक इसका साइज जा सकता है। This is all about introduction, जहां पे हमने पूरा लगभग एक बात समझ ली। यहाँ पे हमें मेन चीज पकड़नी थी डेफिनेशन। मेन चीज क्या पकड़नी थी? डेफिनेशन, कि इसकी डेफिनेशन क्या है। बात समझ में आ रही है? तो टैबलेट अगर मैं बात करूं ओवरऑल, तो यहां पर अगर जनरल आ जाता है कि राइट अ शॉर्ट नोट ऑन, या 2 मार्क्स में आ रहा है नोट ऑन टैबलेट, तो ये सारी बातें अगर तुम लिख के आते हो 2 नंबर में तो पर्याप्त है, ठीक है। बट अब आगे चलते हैं, एग्जैक्ट पॉइंट्स पे आते हैं हम लोग, ठीक है। एडवांटेज क्या है, क्वेश्चन आ सकता है क्या एडवांटेज है, क्यों टैबलेट दूसरे, अ, dosage form से अच्छी है। तो एडवांटेज क्या है, they are unit dosage form and offer the greatest capability of all oral dosage form for greatest dose precision. Dose की प्रिसीजन इसमें सबसे ज्यादा है क्योंकि उसमें फैक्ट्री से ही बनी बनाई डोज आती है, ठीक है ना। अब सिरप वगैरह में क्या है, ढक्कन में पी रहे हो चम्मच में तो पता चला थोड़ी कम ज्यादा भी हो सकती है, ठीक है ना। And the least content variability, इसके अंदर वेरिएशन होने के चांस भी बहुत कम है। Cost is lowest of all oral dose, uh, dosage form, सबसे कम कॉस्ट लगती है, क्यों? टैबलेट ही तो बनानी है, पैक कर दिया। सिरप वगैरह, इंजेक्शन वगैरह उसके लिए अलग से फिर कांच की बोतल भी चाहिए, पैकिंग भी चाहिए, लेबलिंग भी चाहिए, तमाम चीजें हो जाती हैं। लाइटर एंड कॉम्पैक्ट, हल्की होती है और काफी छोटी होती है। Easiest and cheapest to package and, and strip, इनको स्ट्रिप में ही पैक करना क्या आसान होता है, सस्ता होता है, निगलना आसान होता है। Sustained release product is possible by enteric coating, uh, injection में या अपना सिरप में ऐसा पॉसिबल नहीं है, बट टैबलेट में हम लोग सस्टेन रिलीज, सस्टेन रिलीज को भी डिटेल में देखेंगे क्या होता है, थर्ड, अ, पार्ट में आएगा कि हम टैबलेट पेट में जाए और फिर धीरे धीरे प्लाज्मा कंसंट्रेशन के अंदर थोड़ी थोड़ी दवाई डालता रहे और एक दवाई की मात्रा को मेंटेन रखे हमारे ब्लड के अंदर। हम ऐसा टैबलेट के साथ कर सकते हैं, किसी और के साथ नहीं कर सकते। Objectionable odour and bitter taste can be masked by coating technique, है ना। अगर कड़वी वगैरह है तो उसके ऊपर कोटिंग कर देंगे मीठी सी, मुंह में जाएगी तो मीठा मीठा लगेगा, तब तक हम खा लेंगे, पेट में जाकर के फर्क नहीं पड़ता।
Suitable for large scale production, एक बार हम बहुत सारी tablets बना सकते हैं। Greatest chemical and microbial stability over all oral dosage form, जितनी भी ओरल dosage form है, सिरप वगैरह या कोई और, उनमें सबसे ज्यादा केमिकल और माइक्रोबियल स्टेबिलिटी इसी के पास है, ये सबसे ज्यादा स्टेबल होती है। Product identification is easy, colour होते हैं तो प्रोडक्ट का आइडेंटिफिकेशन आसान होता है, साइज भी छोटा बड़ा होता है उसको हम पहचान लेते हैं। And rapid requiring no additional step when employing an embossed और मोनो, मोनोग्राम पंच फेस। तो कह रहा है प्रोडक्ट आइडेंटिफिकेशन आसान हो जाता है एंड रैपिड रिक्वायरिंग, ठीक है, no additional steps when employing an embossed और मोनोग्राम्ड पंच फेस, है ना, कोई बहुत ज्यादा एडिशनल स्टेप्स की जरूरत नहीं पड़ती है कि जब हमें एक तो आइडेंटिफिकेशन आसान हो गया, अगली लाइन का मतलब क्या है, जब हमें उसके ऊपर, आ, वो मोनोग्राम वगैरह ना या पंच करना पड़ता है कि हाँ ए बी सी लिखना होता है, तो बस जो हमारा सांचा होता है उसी में खांचा काट देते हैं, पंचिंग होती है उसी के साथ ही उसका नाम लिख जाता है। तो कोई भी एडिशनल स्टेप वगैरह इसमें हमको नहीं करने पड़ते हैं उसके ऊपर, टैबलेट के ऊपर अपना कोई भी नाम वगैरह या मोनोग्राम डालने के लिए, ठीक है ना। बात समझ में आ गई। डिसएडवांटेज क्या क्या है, difficult to swallow in case of children and unconscious patient. Tablet बच्चे जल्दी नहीं खा पाते हैं और जो पेशेंट अनकॉन्शियस है, बेहोश है, उसको हम लोग टैबलेट नहीं खिला सकते। Some drug resist compression into dense compact, कुछ ड्रग्स को कंप्रेस करना बड़ा मुश्किल होता है ओइंग टू अमॉर्फस नेचर, क्योंकि वो अमॉर्फस नेचर है, है ना। सॉलिड होती है, एक होते हैं अमॉर्फस सॉलिड, एक होते हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड, कुछ होती है अमॉर्फस सॉलिड, ये केमिस्ट्री का टर्म है अपना, ठीक है। एक प्रकार का सॉलिड होता है जिसको कंप्रेस करना डिफिकल्ट होता है, इनकी लो डेंसिटी करेक्टर होती है, ठीक है। उस केस में इनको हम कंप्रेस नहीं कर पाते हैं। Bitter tasting drugs, drugs with an objectionable odour, जिसका टेस्ट कड़वा है या गंध आ रही है, स्मेल आती है कई बार गंदी सी, और drug that are sensitive to oxygen, या ऐसी दवाइयां जो हवा लगने से खराब हो सकती हैं, मे रिक्वायर इनकैप्सुलेशन, इनको कवर करने की जरूरत है, ठीक है, कोटिंग की जरूरत है, विच में इंक्रीज प्रोडक्शन कॉस्ट, जिसकी वजह से प्रोडक्शन का कॉस्ट बढ़ जाता है और दवाई की कीमत बढ़ जाती है। High dose drugs are difficult to formulate as tablet, जो जिसमें हाई डोज चाहिए होती है, है ना, जो बड़े बड़े इंजेक्शन लगाए जाते हैं उसको टैबलेट के रूप में, है ना, उसको हम फॉर्मुला कर लिया, पांच एम एल पानी में घोल के लगा दिया, तो वो इंजेक्शन में तो पॉसिबल है, बट यहाँ टैबलेट में बहुत बड़ी टैबलेट हो जाएगी, खाने में मुश्किल आएगी, ठीक है। Some drug which preferably get absorbed from the upper part of GI may cause bioavailability problems in the tablet dosage form. कुछ ड्रग्स ऐसी हैं जो अपर पार्ट ऑफ जीआईटी यानी कि डिओडेनम वगैरह हो गया या स्टमक वाला पार्ट हो गया, वहां पर इनका एब्जॉर्प्शन अच्छा होता है, बात समझना, लेकिन वहां पे अच्छा होगा, लेकिन जैसी दवा आगे बढ़ेगी तो उसका एब्जॉर्प्शन क्या होगा, उतना अच्छा नहीं होगा, तो बायोअवेलेबिलिटी की प्रॉब्लम आ जाएगी, क्योंकि पूरे इंटेस्टाइन में वो एक समान एब्जॉर्ब नहीं हो रही है। Drugs having poor wetting properties, ठीक है, जो ड्रग्स का वेटिंग, वेट मतलब गीले नहीं होते हैं, पानी से नहीं भीगेंगे क्योंकि बॉडी के अंदर जाने के बाद तो पानी पानी है। स्लो डिसोल्यूशन प्रोफाइल, जो जल्दी घुलती नहीं है, and high optimal gastrointestinal absorption.
और आ, जिनका हाई ऑप्टिमल गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल अब्जॉर्प्शन, वो इंटेस्टाइन में जाके बहुत जल्दी से एब्जॉर्ब होती हैं। तो अब है क्या, एब्जॉर्ब तो तब होंगी जब वो गीली होंगी और डिसॉल्व होंगी। तो हुआ क्या, ऐसी दवाइयां जो है डिफिकल्ट और इम्पॉसिबल टू फॉर्मुलेट, अब इनको हम बना नहीं सकते, मुश्किल है। क्यों? एक तो गीली नहीं हो रही है, डिसॉल्व नहीं हो रही है, गीली नहीं हो रही है, डिसॉल्व नहीं तो घुलेंगी नहीं जल्दी, और इंटेस्टाइन में जाकर के बहुत जल्दी से क्या होती है, एब्जॉर्ब होती है। अब वहां पहुंच चुकी है लेकिन अभी तक डिसॉल्व ही नहीं हुई है, तो बताओ ये फिर आगे एब्जॉर्ब कैसे होंगी, ये पास हो जाएंगे आगे, फीसेस से बाहर निकल जाएंगी। ठीक है, तो ये कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेज हैं जिसको हम लोग कई जगह यूज करेंगे। आओ देखते हैं। अब टैबलेट के टाइप्स की बात कर लें। ऊपर हमने बात की थी dosage form जिसमें सारे थे, अब यहां पे हम लोग स्पेशली tablets को लेके चल रहे हैं। किसको लेके चल रहे हैं? Tablets को। तो टैबलेट्स की डोजेस टाइप्स की बात करें या tablets के क्लासिफिकेशन की बात कर लें, एक ही बात है, कंफ्यूज नहीं होना। टैबलेट की टाइप की बात करें, टैबलेट के क्लासिफिकेशन की बात करें, इंजेस्टेड ओरली जिसको मुंह से खाते हैं, यूज्ड इन ओरल कैविटी जिसको मुंह में रख लेते हैं, है ना, जीभ के नीचे, यूज टू प्रिपेयर सोल्यूशन, कुछ tablets ऐसी होती है इसमें सोल्यूशन बनाते हैं, जैसे कि अपना वो आता है क्या, गैस वाले बड़े बड़े कैप्सूल आते हैं ना, गैसोफास्ट वगैरह, देखो पानी में डाला सोल्यूशन तैयार। एडमिनिस्टर्ड बाय अदर रूट या किसी और तरीके से हम दे रहे हैं। ओरल की बात करें तो कंप्रेस टैबलेट है, मल्टीपल कंप्रेस टैबलेट है, एंटेरिक कोटेड है, सस्टेन रिलीज है, सस्टेन एंड कंट्रोल रिलीज, अच्छा ये नहीं आएगा, sustain and control release tablet, sugar coated tablet है एंड फिल्म coated tablet है। Then used in oral cavity, buccal tablet, sublingual जीभ के नीचे रखी जाती है, ट्रॉचेस और लोजेंजेस, जैसे अपने स्ट्रेप्सिल्स वगैरह चूसते हैं हम लोग, तो उसी को हम ट्रॉचेस या लोजेंजेस बोल देते हैं। Use to prepare solution, effervescent tablet generally gas वाली जो होती हैं, डिस्पर्सिंग टैबलेट जिसको हम लोग क्या करते हैं, पानी में डालेंगे तुरंत घुल जाती है ताकि बच्चों को पिला सके हम लोग। हाइपोडर्मिक टैबलेट है ना, ऐसी होती है, हल्का सा सर्जरी करके स्किन के नीचे लगा दी जाती है, और मोल्डेड टैबलेट होती है अपनी। Then administered by other route, implantable tablet या वेजाइनल टैबलेट। इम्प्लांट मतलब कहीं पे हल्का सर्जरी करके लगा देंगे, वहां से निकलती रहेंगी, जैसे कि आजकल अपनी वो आती हैं टैबलेट वगैरह आती है ना, जो डिम्पा वगैरह जो आते हैं, गर्भ निरोधक गोलियां स्किन में लगा दी जाती हैं दो साल तीन साल के लिए, या वेजाइनल टैबलेट वगैरह है तो ये अलग से आती हैं। तो इस तरीके से हम लोग एक दो तीन चार, चार कैटेगरी में tablets को डिवाइड कर सकते हैं। क्लियर है? अब फटाफट इनको हम लोग देख लेते हैं कि ये क्या क्या होती हैं। ओके, टैबलेट इंजेस्टेड ओरली, चलें स्टार्ट करें फटाफट। Okay, they are design to be swallowed. इनका मेन पर्पस क्या है कि हमको इन्हें निगलना है, पानी के साथ खाएंगे। तो इसमें सबसे पहला आता है कंप्रेस्ड टैबलेट, जिसको कंप्रेस करके बनाया गया है। सिंपल सारी टैबलेट ऑलमोस्ट कंप्रेस करके ही बनाई जाती हैं। इसमें एग्जांपल क्या आ गया, पैरासीटामोल। अब कंप्रेशन में भी कई वैरायटी होती है। फिर एक आती है मल्टी कंप्रेस टैबलेट, कई बार मतलब एक बार ही इसको कंप्रेस किया, इसको कंप्रेस किया, इसको कंप्रेस किया, फिर तीनों को कंप्रेस किया, तो मल्टी कंप्रेस टैबलेट। उसमें क्या होता है, हम लोग ऐसी दो ड्रग्स को एक साथ मिलाकर मिला देते हैं जो क्या है आपस में कॉम्पेटिबल नहीं है बनाते वक्त, लेकिन बॉडी में जाएंगे तो अच्छा काम करेंगे। बीच में एक इनर्ट लेयर होती है इनर्ट पॉलीमर की, टू इनकॉम्पेटिबल ड्रग्स। अब ये एक ड्रग बन गया, हम खाएंगे तो हमें दो दो गोलियां खाने की जरूरत नहीं है, एक ही गोली में हमारा काम हो जाएगा। बात समझ में आई? तो multiple compress tablet are compress tablet made by more than one compression cycle. एक से ज्यादा कंप्रेशन की जब जरूरत पड़ती है, कंप्रेस करना पड़ा एक दो तीन और फिर एक चौथी बार में सबको कंप्रेस करना पड़ा, ठीक है, तो मल्टीपल कंप्रेशन आ गया। They are usually prepare to separate physically और केमिकली इनकॉम्पेटिबल इंग्रेडिएंट। इस तरह का इस्तेमाल जनरली कब किया जाता है कि मान लो इसके अंदर जो ड्रग और एक्सिपिएंट इस्तेमाल हो रहे हैं और इसके अंदर जो ड्रग्स और एक्सिपिएंट इस्तेमाल हो रहे हैं, इन दोनों के आपस में अगर मिलाएं एक साथ तो दिक्कत हो जाएगी। तो हमने क्या किया, देना भी चाहते हैं हम लोग एक साथ, तो हम लोग मिक्स करके कर देंगे, इसको अलग बनाएंगे, इसको अलग बनाएंगे, बीच में कैसी लेयर लगा देंगे जो बॉडी में जाके सिंपल डिजॉल्व होगी लेकिन कोई काम नहीं करेगी। इस तरीके से दोनों को ये बांधने का काम करती है, ठीक है। आ, अच्छा, एक और तरीका है इसका, एक तो हो गया इनकॉम्पेटिबल और टू प्रोड्यूस रिपीट और प्रोलॉन्ग एक्शन ऑफ ड्रग। कई बार हम लोग क्या करते हैं, प्रोलॉन्ग एक्शन, उसमें प्रोलॉन्ग एक्शन में क्या कर देंगे, एक अंदर का ड्रग की कोटिंग डाल दी, एक ड्रग की कोटिंग ऊपर डाल दी, ठीक है। अब बात समझना, पहले ऊपर वाली लेयर धीरे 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 डिजॉल्व होगी, अंदर वाली लेयर में ऐसा वो रहता है कि वो जल्दी घुलेगी नहीं, फिर दो तीन चार घंटे बाद फिर ये अंदर वाली कोर डिजॉल्व होना स्टार्ट होगी। तो रिपीट या प्रोलॉन्ग एक्शन, दोबारा से ड्रग का एक्शन स्टार्ट हो गया या बहुत लंबे समय तक रहा, पहले जाते जाते इसने एक्शन शुरू कर दिया, फिर इसके बाद बीच वाले ड्रग ने जाकर के एक्शन शुरू किया, तो रिपीट और प्रोलॉन्ग एक्शन। तो मल्टी लेयर्ड हम लोग कई पर्पस होते हैं बनाने के, या तो इनकॉम्पेटिबल इंग्रेडिएंट है जो आपस में मैच नहीं खाते हैं तो उनको हम अलग अलग बना करके कंप्रेस कर लेते हैं, और या रिपीट एक्शन हमको दवाई का असर बार बार लेके आना है या लंबे समय तक रखना है, तो उस केस में हम लोग मल्टीपल कंप्रेस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। बेटा ये यहां ध्यान रखना, वन मार्क्स क्वेश्चन यहां से क्रिएट होगा तुम्हारा, विच टाइप ऑफ टैबलेट है ना, which type of tablet produce repeat action. अब दे देगा वो तुम्हें कि compress tablet, multi compress tablet, इस तरह चार ऑप्शन दे देगा। तो ये तुम्हारा एक क्वेश्चन है वन मार्क्स का, ठीक है। आगे आते हैं, देन सस्टेन्ड एक्शन टैबलेट। अच्छा यहां पे बात समझते चलना, सस्टेन्ड एक्शन क्या होता है? सस्टेन्ड या tablet that release its active ingredients in specified doses at timed interval. एक टैबलेट बना दी जाएगी, ठीक है, उसके जो इंग्रेडिएंट उसके ऊपर एक खास तरह की कोटिंग कर दी जाती है, वो कोटिंग क्या है, बहुत धीरे से डिजोल्व होगी, ठीक है, और उसके बाद ये जो टैबलेट है धीरे धीरे करके एक फिक्स अमाउंट में, है ना, कि ऐसे मान के चलो कि हर एक घंटे में मान लो दस एम जी की टैबलेट है तो हर एक घंटे में एक एक एम जी, या हर दो घंटे में दो दो एम जी, या एक घंटे में दो दो एम जी, और हर घंटे में दो एम जी डिजॉल्व हो जाएगी, दो एम जी ऊपर की लेयर होगी, दो एम जी डिजॉल्व, दो एम जी डिजॉल्व। तो सस्टेन्ड रिलीज, अपना रिलीज होना एक तरह से यूं रख लो, यूं कह लो कि जो अपना ब्लड का प्लाज्मा के अंदर दवाई की कंसंट्रेशन होती है ना, वो लगातार रिलीज होने की वजह से मेंटेन रहता है काफी लंबे समय तक, ठीक है ना। एक टाइम्ड इंटरवल पे, एक खास इंटरवल तक, एक खास इंटरवल पर हर बार क्या करेगी वो थोड़ी थोड़ी रिलीज होती जाएगी, जिसकी वजह से हमारे ब्लड में दवाई का कंसंट्रेशन बना रहता है। अब आता है एंटेरिक कोटेड। ये एंटेरिक कोटेड एक खास तरह की कोटिंग होती है। कुछ दवाइयां ऐसी होती हैं जो अगर पेट में जाके घुल जाएं तो पेट का जो एसिड होता है उन दवाई के कॉन्स्टिट्यूएंट को खराब कर देगा, पहली कंडीशन। या कुछ दवाइयां ऐसी होती हैं जो पेट में घुल गई अगर, तो पेट में जाकर के जलन पैदा कर देंगी, वहां के सेल्स को डैमेज करती हैं। इन दोनों ही कंडीशन में हम चाहेंगे कि दवा हमारी पेट में ना घुले, इंटेस्टाइन में जाकर के डिसॉल्व हो, तो हम लोग उसके ऊपर एक कोटिंग कर देते हैं। तो एंटेरिक है ना, तो इसका वर्ड लग गया एंट्रिक, तो एंट्रिक कोटिंग, पेट में एसिड उसको डिसॉल्व नहीं कर पाएगा जहां पीएच बहुत कम होता है। जैसे ही वो इंटेस्टाइन में मूव करेगी टैबलेट, जहां पे पीएच थोड़ा सा ज्यादा होता है, है ना, पढ़ चुके हो ये चीज उसमें ह्यूमन एनाटॉमी में कि वहां पीएच सिक्स पॉइंट फाइव या सेवन के आसपास होता है, उस पीएच की, उस पीएच की रेंज में जैसी आती है ऊपर की लेयर डिसॉल्व हो जाती है और फिर हमारी दवाई डिसॉल्व हो जाती है। इस तरीके से वो डायरेक्ट दवा हमारी इंटेस्टाइन में पहुंचती है, ठीक है। Prevent the drug from early dissolution, enteric coating क्या कर लिए, दवाई को जल्दी डिसॉल्व नहीं होने देगी और डिसइंटीग्रेट नहीं होने देगी by gastric acid. Help the drug to pass the gastric, और मदद करती है दवाई की कि वो गैस्ट्रिक को पास करके यानी पेट को पार करके इंटेस्टाइन में आ जाए। शुगर कोटेड टैबलेट, ये बड़ा सिंपल है। Sugar coated tablet is coated with sugar to disguise the, disguise मतलब छुपा लेना, डिस्गाइज मतलब छुपा लेना, डिस्गाइज द टेस्ट. ये टैबलेट ऐसी होती है शुगर की कोटिंग कर दी जाती है जिससे कि कड़वापन ना लगे, सिंपल सी बात। फिल्म कोटेड टैबलेट, फिल्म, एक फिल्म कोटिंग कर दी जाती है। Is a tablet covered by a thin layer of film to protect it और make it easier to swallow, है ना। रफनेस होती है कई बार, चिपक जाती है मुंह में, तो हम उसके ऊपर एक कोटिंग कर देते हैं कि मुंह में रखते ही सरक जाए, ठीक है। देन च्यूएबल टैबलेट, च्यूएबल मतलब जिसको हम चबाते हैं, जैसे कि आजकल कैसी आती है, एक तो ये विटामिन वाली आती है और एक अपनी आती है जैसे निकोटीन वाली आती है, जो लोग सिगरेट वगैरह पीते हैं उनको छुड़ाने के लिए निकोटीन टैबलेट आती है। तो chewable tablet, chewable tablets are an oral dosage form intended, intended मतलब जिसकी मंशा होती है, इस मंशा से बनाई जाती है, इस कारण से बनाई जाती है, टू बी च्यूड कि उसे चबाया जाए, एंड देन स्वेलोड, उसके बाद उसे निगल लिया जाए, by the patient rather than swallowed whole, बजाय इसके कि उसको पूरा निगला जाए, तो पहले चबाया जाता है और फिर निगला जाता है। They should be design to be palatable, palatable मतलब खाने लायक हो, इस तरह से उसे डिजाइन किया जाता है, and be easily chewed and swallowed, और इजीली चबाया जा सके और निगला जा सके। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? तो यहां पर एक जाके देख सकते हो, आ, सी इम्यूनिटी के नाम से, डीजेड के नाम से, यानी कि विटामिन सी की tablets वगैरह कुछ आती हैं, ठीक है, मार्केट में जाकर के तुम लोग इसको चेक कर सकते हो। बात समझ में आ रही है?
अब ये तो हो गया ओरल वाला, tablet used in oral cavity, वो था इंजेक्शन, हमने निगल ली। अब कैविटी मुंह के अंदर ही रखी जाएगी। यूज्ड इन ओरल कैविटी का मतलब है मुंह के अंदर ही रखी जाएगी, ठीक है। <laughs> अरे हंस दो, सीरियस मत रहो, रिलैक्स होकर देखो लेक्चर। आ जाओ आगे, बक्कल टैबलेट। <laughs> गुड, आ जाओ, ठीक है ना। मैं इसलिए कर देता हूं इससे कि एकदम से कई बार क्या होता है आधा पौन घंटा हो जाता है तो बच्चा एकदम से ना पढ़ते पढ़ते ऊपर चीजें ऊपर से ना जाने लगे, इसीलिए मैं थोड़ा सा बीच में टोक देता हूँ, ठीक है। आधा पौन घंटा हो जाता है, यही तरीका भी होता है बेटा, आधा पौन घंटा हो जाए, पानी पियो, थोड़ा मुंह डालो, फिर वापस से पढ़ने बैठो। आगे आ जाओ। Buccal tablets, buccal tablet one which dissolve, buccal tablet वो है जो डिसॉल्व होती है when it is held between the cheeks, जब गालों के बीच में रखी जाती है तो ये डिसॉल्व होती है। एंड गम, जब वो चिक्स एंड गम यहां पे रखी जाती है तो डिसॉल्व हो जाती है। Permitting direct absorption of the active ingredient, जिसकी वजह से परमिशन मतलब यहां पर रखते ही जो एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है वो डायरेक्टली क्या होता है, एब्जॉर्ब होता है थ्रू द ओरल म्यूकोसा। यहां पे जो म्यूकोसा होती है, पढ़ोगे जब तुम लोग सेकेंड ईयर में आ जाओगे, मुंह के अंदर जो टैबलेट रखी जाती है वो डायरेक्ट ब्लड में चली जाती है, वो डायरेक्ट ब्लड में चली जाती है। और उसका बेनिफिट होता है फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म नाम का एक टॉपिक पढ़ोगे तुम लोग जो कि सेकंड ईयर में आएगा, वहां से चीजें और अच्छे से क्लियर होंगी। तो फिलहाल ये समझो, जो दवा हम खाते हैं और जो दवा मुंह में रख करके डिजॉल्व हो जाती है, तो जो मुंह में रख के डायरेक्ट डिजॉल्व होती है उनका इफेक्ट जो दवा हम खा लेते हैं उनसे बेटर होता है। आगे आते हैं सबलिंगुअल टैबलेट, यानी कि जीभ के नीचे। Sublingual administration involve placing a drug, दवा को रखा जाता है अंडर योर टंग, जीभ के नीचे, to dissolve and absorb into your blood, जिससे कि वो डिसॉल्व हो जाए और आपके ब्लड में चली जाए। लोजेंजेस एंड टैबलेट स्ट्रेप्सिल्स, कौन नहीं जानता इसको। A throat lozenges also known as cough drop, troche, cachou, pastil, pastille, cough sweet कई नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो हम लोजेंजेस के नाम से पढ़ेंगे इसे। Is a small typically medicated tablet, छोटी होती है और खासकर दवाई इसके अंदर दवाई होती है, इंटेंडेड जिस जो कि इस मंशा से बनाई जाती है, to be dissolved slowly in mouth to temporarily stop cough, ठीक है। इंटेंशन, उसका इंटेंशन ये होता है कि वो डिसॉल्व हो जाए हमारे माउथ में और टेम्परेली स्टॉप कफ, और हमारे कफ वगैरह, गले की खराश वगैरह को दूर कर दे। बात समझ में आ रही है? आसान है चैप्टर, बस चीजें थोड़ी पढ़नी है, समझनी है। डेंटल कोन्स, यहाँ सीधा कॉन्सेप्ट दे दूं मैं। डेंटल कोन्स क्या होता है, कई बार जब दांत उखाड़ा जाता है तो यहाँ पे कैविटी क्रिएट हो जाती है, गड्ढा हो गया, ठीक है। अब वो गड्ढा कुछ दिन क्या है, खुला रखना है या कुछ वजह है, तो डेंटल कोन्स, इसके अंदर ऐसी दवाई होती है जो यहाँ पे जाती है और डिजॉल्व होती रहती है, ताकि यहाँ पे कोई भी बैक्टीरिया वगैरह ना पनप पाए या किसी टाइप का इस गड्ढे में इन्फेक्शन ना हो। तो डेंटल कोन्स की बात करें, these are relatively minor compressed tablet, छोटी कंप्रेस टैबलेट होती है, for placing them in the empty socket, ये जगह खाली हो गई है आफ्टर टूथ एक्सट्रैक्शन, जब दांत निकाल लिया जाता है तो वहां पे भरने के लिए।
They prevent the multiplication of bacteria, bacteria के मल्टीप्लाई को रोकते हैं, यानी कि उसकी ग्रोथ को रोकते हैं in the socket by using slow releasing antibacterial compounds. ठीक है, इन इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल कंपाउंड्स होते हैं जो धीरे धीरे निकलते रहते हैं और बैक्टीरिया ग्रो होने नहीं देते हैं। और to reduce bleeding by containing the astringent, और साथ साथ में इसके अंदर एस्ट्रिंजेंट्स भी होते हैं। फार्माकोग्नोसी में पढ़ा होगा बेटा, एस्ट्रिंजेंट्स पढ़ा है ना, हाँ या ना पढ़ा होगा। एस्ट्रिंजेंट है ना, क्या करते हैं, श्रिंकिंग करते हैं, जिससे कि यहाँ पे क्या है, ब्लड, क्या हमारा जो ब्लीडिंग हो रही होती है वो रुक जाती है। ठीक है बेटा, फार्माकोग्नोसी में आएगा ये, नहीं पढ़ा तो पढ़ोगे, पढ़ लिया तो बहुत अच्छी बात है। Tablet administered by other route, किसी और तरीके से, कौन कौन से तरीके हैं, इम्प्लांटेशन, ओरल खा लिया या मुंह में रख लिया, इसके अलावा क्या किसी और तरीके से। These tablets are placed under the skin, खाल के नीचे, स्किन के अंदर, इंसर्टेड सबक्यूटेशनली, जो हल्की सी मोटी सी स्किन होती है ना उसे काट के निकाल करके, by means of minor surgical operation, हल्का सा कट मारते हैं और उसके अंदर घुसा देते हैं, एंड आर स्लोली एब्जॉर्ब, और ये फिर धीरे धीरे क्या होती है, एब्जॉर्ब हो जाती हैं। Now vaginal tablet, tablet contain clo clotrimazole, generally इनके अंदर क्लोट्राइमाजोल ही पाया जाता है, ठीक है, एंटी फंगल होता है ज्यादातर। And anti fungal medicine, it is used in the treatment of fungal infection of vagina. Vagina में जब फंगल इन्फेक्शन हो जाता है तो बड़ा मुश्किल होता है ट्रीट करना उसको, क्योंकि वहां पे ऑल टाइम क्या है, म्यूकस रहता है, मॉइस्ट रहता है, तो फंगस का ट्रीटमेंट बड़ा मुश्किल होता है। तो ये tablets आती हैं जिसको क्या करता है, वेजाइना में इंसर्ट कर दिया जाता है, बॉडी की हीट से वो मेल्ट हो जाती हैं और उस पूरे एरिया में वो मेडिसिन फैल जाती है, बंगल फंगस के इन्फेक्शन को रोकती है, and help in relieving symptoms of fungal infection of the vagina. Clear है? Tablet use to prepare solution, बहुत सी टैबलेट सॉल्यूशन प्रिपेयर करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। जैसे हमको एक सबसे अच्छी पता है, डिस्प्रिन सबने खाई होगी पानी के अंदर घोल करके, है ना, इस तरह फवारे छूटते हैं। ओके, इसको हम कहते हैं एफरविसेंट टैबलेट, जिसमें से ऐसे बुलबुले छूटेंगे। ठीक है, tablets are also a common intervention of gastric problem. ठीक है, effervescent tablets are also a common intervention of gastric problem, यानी कि जो एफरविसेंट होते हैं बुलबुले वाले होते हैं खास करके, ठीक है, एस्प्रिन वाले में उतने बुलबुले नहीं आते, उसमें दवाई खैर छूटती है। तो कभी गैसोफास्ट वगैरह की जो tablets आती है तो उन्हें डाली होंगी तो उसमें बुलबुले छूटते हैं, तुरंत हम उसको पी लेते हैं, तो वो गैस्ट्रिक प्रॉब्लम को दूर करते हैं। लाइक हार्ट बर्न, जलन हो रही है, अपसेट स्टमक, पेट गड़बड़ कर रहा हो, या एसिड इनडाइजेशन, पेट में तेजाब बन रहा हो। ठीक है, dispersing tablets, these dispersible tablet disintegrate quickly in water, पानी में, है ना, कुछ टैबलेट तुमने देखी होगी पानी में डाल दो तुरंत घुल जाती है, और कुछ डालो तो घुलती नहीं है। तो हम लोग एक गलती करते हैं कई बार, तुम लोग अब ध्यान देना, कई बार बच्चों को देते हैं ना, तो कई बार कोटिंग वाली टैबलेट को जो महिलाएं होती हैं अपने बच्चों को पिलाने के लिए कोटिंग वाली टैबलेट तोड़ करके पानी में जबरदस्ती घोलती हैं, तो टूटती नहीं है। बजाय इसके आप लोग प्रेफर करें, डॉक्टर को बोलते हैं कि सर हमको बच्चा घोल के पीता है तो डिस्पर्सिबल टैबलेट लिख देगा वो, पानी में डालो तुरंत घुल जाए, ठीक है ना। These tablet disintegrate quickly in water और disperse immediately in the mouth, और तुरंत मुंह के अंदर, अ, डिस्पर्स हो जाता है। Aspirin is available as dispersible tablet that you can dissolve in water before taking, है ना। एस्पिरिन एक टैबलेट ऐसी है, एस्पिरिन को नॉर्मली टीवी में भी ऐड वगैरह देखा होगा कि दो टैबलेट पानी में डाल दो, घुल जाती हैं, पी लो, सरदर्द बंद। ठीक है, आ जाओ आगे आ जाओ ना। हाइपोडर्मिक टैबलेट, हाइपोडर्मिक क्या होती हैं? हाइपोडर्मिक tablets आर सॉफ्ट, ये मुलायम होती हैं, रेडिली सॉल्युबल टैबलेट होती हैं, तुरंत सॉल्युबल हो जाएंगी, आ, बहुत जल्दी मतलब खुल जाती हैं। These tablets are dissolved in suitable vehicle, ये टैबलेट सूटेबल व्हीकल यानी कि किसी खास सॉल्वेंट में डिसॉल्व की जाती है, जैसे कि पानी, है ना, water for injection, and administered by parenteral route. तो हाइपोडर्मिक tablets का जनरली क्या रहता है कि tablets रहती हैं, पानी में डालेंगे, घुल जाएंगे और एक सोल्यूशन तैयार होता है, ठीक है, और उसको फिर हम लोग पेरेंटरल रूट यानी कि इंजेक्शन के तौर पे लगा सकते हैं। Triturates are tablet made by moistening the medication, है, मैं दवाई को गीला करके हल्का सा, देन मोल्डिंग, फिर उसको हम लोग क्या करते हैं, मोल्ड कर देते हैं, रूप देते हैं दवाई का एक, uh, it into a shape and allowing it, allowing the liquid to evaporate. मतलब सिंपल यहाँ पे क्या थोड़ा बनाने के तरीके में इसका वो है कि गीला कर दिया, शेप दे दिया, फिर सूखने के लिए छोड़ दिया, पानी उड़ जाता है और केवल दवा दवा रह जाती है। इट यूजली डिसइंटीग्रेट्स रेडिली, अब क्योंकि वो तो दवा केवल बंद गई है, पानी उड़ गया तो बहुत जल्दी ब्रेक कर जाती है। इसको ऐसा समझ सकते हो ट्राइट्यूरेट को कि तुमने एक मिट्टी ली, पानी में डाला, गीली हो गई और सुखा दिया, तो मिट्टी का डेला सा बन जाता है, लेकिन डेला दिख रहा है लेकिन हल्का सा भी टच कर दोगे तो वो मिट्टी का डेला तुरंत फूट जाता है। तो वही तुम्हारे क्या होते हैं, ट्राइट्यूरेट्स होते हैं। क्लियर है? अब ये सारी चीजें तो हमारे पास क्या आ गई, tablets के बारे में हमने समझ लिया कौन कौन सी tablets हैं, कैसे कैसे tablets होती हैं। अब मोटे तौर पे बात करें तो टैबलेट दो कैटेगरी की होती हैं, कोटेड और अनकोटेड tablets, ठीक है ना। अब ये तो मतलब इसमें अब भाई जितनी ऊपर हमने tablets पढ़ी हैं उसमें कुछ टैबलेट कोटेड होंगी और कुछ टैबलेट अनकोटेड होंगी। क्लियर है बातें? जितनी टैबलेट हमने ऊपर पढ़ी है उसमें कुछ टैबलेट कोटेड होंगी और कुछ अनकोटेड होंगी। तो कोटेड टैबलेट की अगर हम बात करें तो कोटेड के ऊपर क्या रहता है, एक कोटिंग रहती है, उसको कवरिंग कर दी जाती है। उसके पर्पस क्या क्या है, आओ फटाफट देख लें। This coating is defined as a procedure in which the desired dosage form may be a granule. The coating is defined, coating क्या हो रहा है, कोटिंग को हम डिफाइन करते हैं, बताते हैं एज ए प्रोसीजर। यह एक प्रोसीजर है in which the desired dosage form, जिस डोज को हम लोग क्या करते हैं, देना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं, form may be a granule, चाहे वो एक ग्रेन्यूल हो, दाने वाले पाउडर हो या टैबलेट हो, उसको हम कोट करते हैं, कोटिंग चढ़ाते हैं, coated with a outer dry film, उसके ऊपर एक हल्की कवरिंग की जाती है dry film, to obtain specific objective, जिससे कि हम हमारा मकसद पूरा हो सके। मकसद क्या हो सकता है, टेस्ट बदलना हो सकता है, उसका अपीयरेंस हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। Such as ऑब्जेक्टिव क्या हो सकता है? मास्किंग द टेस्ट, उसका गंदा टेस्ट को छुपाना हो सकता है। प्रोटेक्टिंग अगेंस्ट एनवायरमेंटल कंडीशन, या जो एनवायरमेंटल कंडीशन है, बाहर मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है या धूप में पड़ने से खराब ना हो जाए, ऑक्सीजन लगने से खराब ना हो जाए, तो वो एक मकसद हो सकता है। तो इन मकसद को पूरा करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, कोटिंग करते हैं। The coating material may be composed of colouring material. Coating material में कलर भी हो सकता है, फ्लेवरेंट भी हो सकते हैं, फ्लेवर टेस्ट भी हो सकता है, गम्स भी हो सकते हैं, resins, waxes, plasticizers and polyhydric alcohol भी हो सकता है। तो ये एग्जाम्पल है कि हम लोग जिनसे कोटिंग कर रहे हैं वो कौन-कौन से मटेरियल हो सकते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल एक या दो याद कर लोगे। इन द मॉडर्न एरा, आज की बात करें, polymers and polysaccharides were principally used. Polymers है ना जो चेन से बनते हैं, और पॉलीसैकेराइड्स अपने कार्बोहाइड्रेट्स हो गए, इनको मेजर तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, used as coating material along with other excipients like plasticizers. इनके साथ साथ जो कोटिंग है उनमें कुछ और चीजें भी इस्तेमाल की जाती हैं, जैसे कि plasticizers are substance that is added to a material make it softer and make flexible. Plasticizer क्या करता है, उसे सॉफ्ट बनाता है और फ्लेक्सिबल बनाता है, खिंचाव देता है। To increase its plasticity, plasticizer से प्लास्टिसिटी बढ़ती है, खिंचाव बढ़ता है उसमें। टू डिक्रीज इट्स विस्कोसिटी, और उसकी विस्कोसिटी डिक्रीज कर देता है। एंड और to decrease friction during its handling in manufacture, और फ्रिक्शन को कम करता है। तो ये प्लास्टिसाइजर की डेफिनेशन आ गई एक तरह से। तो अगर प्लास्टिसाइजर की डेफिनेशन यहां से मैं हटा दूं तो सीधा ये बनता है, in the modern era polymers and polysaccharides were principally used, main तौर पे इस्तेमाल किए जाते हैं as a coating material along with other excipients like plasticizers and pigments, मतलब कलर, इनके साथ मिला करके हम कोटिंग मटेरियल को इस्तेमाल करते हैं। बात समझ में आ रही है? ठीक है, अब कोटिंग मटेरियल भाई जाहिर सी बात है जो ऊपर कोटिंग है हार्ड नहीं होनी चाहिए, उसमें खिंचाव रहेगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना। कहीं गर्मी वर्मी पड़ रही है तो क्रैकिंग्स नहीं आएंगी, तमाम चीज़ें रहती हैं। तो फिलहाल हमको ये समझना है मेन चीज़ कि होता क्या है कोटिंग। तो कोटिंग की बात समझ में आई। अब ऑब्जेक्टिव की बात करें, क्यों कर रहे हैं coating? Coating helps maintain the physical and chemical integrity of the active ingredients. Coating की वजह से हम उसको फिजिकली और केमिकली क्या है, दवाई की इंटीग्रिटी हो, खराब ना हो, उस पर्पज से भी करते हैं। Also control the drug release, कितनी दवा हमारी बॉडी में जाकर के हर घंटे रिलीज हो, इसको भी, उसको कंट्रोल करने के लिए भी कोटिंग करते हैं। तो coating use to enhance the elegance of the pharmaceutical. Elegance मतलब सुंदरता, हम दवाइयों की सुंदरता को बढ़ाने के लिए भी कोटिंग करते हैं। ठीक है, आप सुंदरता का मतलब समझ रहे हो ना, बच्चे वगैरह ज्यादातर कलर को इस्तेमाल करते हैं, और इवन आजकल हम लोग भी थोड़ा दवाई कलर अच्छा हो तो ख-, क्या है, पेशेंट खाता है आराम से, गंदा सा कलर होता है दवाई कहता है अरे यार कैसा कलर आ गया है ना, होता है कई बार ऐसा। The sophistication of appearance, sophistication एक होता है ना, मतलब एक तरह से बहुत ही अच्छी चीज, अपीयरेंस को बहुत अच्छा कर देना, वॉज एनहेंस्ड बाय प्रिंटिंग और making them with attractive colours.
उसके अपीयरेंस को हम लोग प्रिंट करके ऊपर प्रिंटिंग डाल देते हैं तो और अच्छा लगता है, और कलर्स अच्छे से अच्छे कलर में डालते हैं तो वो और अच्छा लगता है। तो उसको सोफिस्टिकेशन ऑफ अपीयरेंस को और अच्छा बनाने के लिए हम लोग प्रिंटिंग का भी या कलर्स का इस्तेमाल कर लेते हैं कोटिंग के केस में। ठीक है, कोटिंग हम सफेद कोटिंग भी कर सकते हैं, लेकिन कलर डाल देंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। Okay, types of tablet coating, अब किस किस पर्पज से, तो ऑब्जेक्टिव हो गया, टाइप्स की बात कर लें तो शुगर की कोट चढ़ाई जाती है। शुगर क्यों किया जाएगा, ऑब्वियसली बात है टेस्ट को छुपाने के लिए गंदे वाले। तो sugar syrup is coated, sugar syrup लेते हैं और उसकी कोटिंग कर देते हैं on the tablet and water is left to evaporate, और उसके बाद छोड़ देते हैं सूखने के लिए, पानी पानी उड़ जाता है, शुगर शुगर चीनी टैबलेट के ऊपर रह जाती है। फ्रॉम द सिरप, है ना, सिरप बनाते हैं पहले और फिर उसके ऊपर एक तरह से स्प्रे कर देंगे, leaving a sugar coating. Sugar syrup बनाया, स्प्रे कर दिया और स्प्रे करने के बाद छोड़ दिया, पानी उड़ गया तो टैबलेट के ऊपर क्या रह जाएगा, केवल शुगर शुगर रह जाएगा। The coating result in a highly flavoured, इस कोटिंग की वजह से बहुत ही ज्यादा फ्लेवर्ड, टेस्टी और शाइनी टैबलेट बनती है। ठीक है, this tablet specially used for kid, और ये टैबलेट खास करके किड्स के लिए, बच्चों के लिए इस्तेमाल की जाती है। फिल्म कोटेड टैबलेट, ठीक है, केवल फिल्म की कोटिंग की जाएगी। This coating is specially used for beautifying the tablet, इसका मेनली पर्पस क्या है, टैबलेट को सुंदर बनाना, अट्रैक्टिव बनाना। यूजिंग डिफरेंट कलर्स, अलग अलग कलर का इस्तेमाल करते हैं। Spraying is used to create an even film, spray करते हैं, कभी मैन्युफैक्चरिंग देखो अगर यूट्यूब पर जाओ तो स्प्रे वाली टेक्नोलॉजी डालना कि coating, film coating tablet by spraying method, तो स्प्रे करते हुए दिखाएंगे तुम्हें, जैसे हम लोग नॉर्मल स्प्रे करते हैं ना पेंट वगैरह का, वैसा ही होता है। Spraying is used to create an even film around a tablet, tablet के आसपास। This coating create stable and strong tablet, इसकी वजह से टैबलेट क्या स्ट्रॉन्ग होती है, टूटती फूटती नहीं है, टकराने से कोटिंग उसे बचा के रखती है। Gelatin coated tablet, gelatin used to create a gel cap, a capsule shape tablet as the outer covering. एक जेल कैप बन जाता है टैबलेट और ऊपर से जेल, जेल नुमा, जैसे जेल वाले कैप्सूल होते हैं ना, तो मेन, मेन टैबलेट ये है और इसके ऊपर हम लोग जेल चढ़ा देते हैं तो टैबलेट अंदर आ जाती है और जेल जेल ऊपर आ जाता है। ठीक है, एक तरह से जेल और अंदर टैबलेट बड़ा अच्छा लगता है देखने में। समझ में आ रही है बातें? एंट्री कोटेड टैबलेट, इसके बारे में हम सब लोग जानते हैं। एंट्री कोटेड tablets क्या होती हैं? Enteric coated tablets are tablet that are coated with an enteric coating. इसके ऊपर एक एंट्रिक कोटिंग रहती है जो कि गैस्ट्रिक पेट के पीएच में जाके डिसॉल्व नहीं होगी। Enteric coating are polymer that are put on certain tablet, जो कुछ tablets के ऊपर लगाई जाती है to prevent them from dissolving in acid, जो उनको बचाती है एसिड में डिसॉल्व ना हो। एसिड कहां पाया जाता है? हमारे पेट में 1.8 और 2 के आसपास होता है पीएच जिसका, है ना, एचएपी में पढ़ा हुआ है हम लोगों ने। Your stomach is very acidic, हमारा स्टमक बहुत ज्यादा एसिडिक होता है। And some drugs need to be protected, और कुछ दवाइयां चाहिए उसको बचाने के लिए from the acid in your stomach in order to work properly in your body, जिससे कि वो दवा एसिड में जाके खराब ना हो और हमारी बॉडी में जाके प्रॉपरली काम कर सके।
बात समझ में आ रही है? Now compression coating tablet. A compression coated tablet is a system in which the entire surface of an inner core is completely surrounded by a coat and these coats prevent drug release from the core until the polymeric coat is entirely eroded. तो कंप्रेस कोटिंग मतलब एक तरह से एक टैबलेट उसके ऊपर एक और टैब, कोटिंग की जा रही है कंप्रेस करके, यानी कि एक और लेयर चढ़ाई जाती है। तो इसमें होता है क्या, जब तक कि ऊपर वाली जो कंप्रेस करके कोटिंग की गई है वो जब तक पूरी पूरी डिजॉल्व नहीं हो जाती है तब तक अंदर की जो कोर टैबलेट है, ठीक है ना, तो क्या कह रहा है, अंदर की जो मेन टैबलेट, यानी कि यहाँ पे वही बात आ गई, एक ऊपर होगी एक अंदर होगी, तो ये जो कोटिंग जब तक पूरी डिजॉल्व नहीं हो जाती है तब तक ये जो वाला मेन मेडिसिन वाला कोर बाहर निकल के आएगा नहीं। तो इससे क्या होगा, it delays the release of tablet, इससे टैबलेट का रिलीज डिले हो जाएगा, स्पेशली दोज फॉर इंटेस्टाइन। तो हम लोग चाहते हैं कि दवा जो है वो इंटेस्टाइन के एंड में जाकर के डिजॉल्व हो, क्योंकि हमको वहीं पे जाकर उसका इफेक्ट भी दिखाना है, ठीक है, वहीं पे जाकर उसका असर दिख-, देखना है करके, या वहीं पे जाके उसको इन्फेक्शन उसी पार्ट में जाकर के है। तो हम एक और मोटी सी कोटिंग कर देंगे कि दवा धीरे धीरे खिसकती जाएगी, खिसकती जाएगी, ऊपर वाली कोट ये इरोड होती जाएगी और तब तक दवा पहुंच जाएगी हमारी इंटेस्टाइन या कोलोन में जाकर के, और वहां जाके फिर डिसॉल्व होगी और अपना इफेक्ट दिखाएगी। क्लियर है? अब एडवांटेज ऑफ कोटिंग, कोटिंग के क्या क्या एडवांटेज है। Coating prevents stability to the tablets, tablets को क्या दे रही है, स्टेबिलिटी दे रही है। In handling and prevents them from sticking together. हम लोग जब क्या करते हैं, हैंडलिंग करते हैं तो है ना, रगड़ लगकर टूट फूट सकती है टैबलेट, तो वो बचाता है कोटिंग, साथ साथ में tablets को आपस में चिपकने से भी रोकता है। The coating also improve the mechanical strength of the dosage form. Coating क्या कर रहा है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ, मतलब कहीं ना कहीं एक टैबलेट है, कोट बिना कोटिंग की गिरेगी तुरंत पट्ट से टूट जाएगी, ऊपर से कोटिंग है गिरने के बाद जल्दी टूटेगी नहीं, तो मैकेनिकल स्ट्रेंथ मिल रही है उसे। Causes the dosage form smoother and more suitable for swallowing, साथ साथ में उनको स्मूथ करती है और निगलना आसान होता है। तो कहीं ना कहीं एडवांटेज तो ऊपर से ऊपर वाले पॉइंट नीचे आने वाले हैं। फार्मास्यूटिकल कंपनीज could print their mark, companies अपना मार्क उसके ऊपर डाल सकती हैं, सिंबल लगा सकती हैं, एब्रीविएशन डाल सकती हैं on the tablet and mask are disagreeable colour order of the tablet, है ना। कंपनी अपना उसके ऊपर क्या डाल सकती है, मार्किंग डाल सकती है कि इस कंपनी की है, साथ साथ में कोई कलर या ऑर्डर है टैबलेट का जो गंदा है उसको छुपाया जा सकता है। The release of active ingredients can even be controlled with the help of coating, है ना, कंट्रोल्ड रिलीज टैबलेट आएंगे आगे जाकर के। Coating, coated dose form could be site specific, यानी कि हम जिस साइट में चाहते हैं, हम चाहते हैं पेट में तो पेट में डिजॉल्व होगी, हम चाहते हैं इंटेस्टाइन में तो इंटेस्टाइन में डिजॉल्व होगी जाकर के, हम चाहते हैं कोलोन में जाके, हम चाहते हैं रेक्टम में जाकर डिजॉल्व हो तो वो होगी जाकर के, ठीक है ना। The coating prevent acid sensitive drug from having a negative impact on the intestine, ठीक है, एसिड सेंसिटिव ड्रग्स जो होती हैं एसिड से जो खराब हो सकती हैं, तो कोटिंग से हम उसको बचा सकते हैं। The drug release rate in the gastrointestinal tract could be control, कितना ड्रग पर घंटे हमारी बॉडी में जाए ये भी हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं कोटिंग की ही हेल्प से। बात समझ में आई, जिसको हम लोग पढ़ेंगे कंट्रोल्ड रिलीज टैबलेट में, है ना। कंट्रोल्ड रिलीज टैबलेट टॉपिक आएगा, इस वाले पार्ट में तो नहीं है। कंट्रोल रिलीज टॉपिक आएगा तुम्हारा लास्ट थर्ड पार्ट में, मॉडिफाइड टैबलेट में। बात समझ में आ गई। अब डिसएडवांटेज देख लें क्या क्या है। The major disadvantage of tablet coating is the coating process is tedious. Tedious मतलब बड़ा ही थोड़ा सा वैसा काम होता है, मुश्किल वाला काम होता है। टैबलेटिंग तो आसान काम है, लेकिन स्प्रे में थोड़ा सा काम लगता है। एंड टाइम कंज्यूमिंग, समय भी लगता है, विच मेक्स इट एक्सपेंसिव। अब इसकी वजह से ये थोड़ी सी महंगी हो जाती है। The pharmacodynamic property of the formulation can interfere with the tablet coating. कई बार कुछ, अ, मेडिसिन की जो फार्माकोडायनेमिक प्रॉपर्टीज होती है, यानी कि उनके जो एक्टिविटीज हैं, उनकी जो केमिकल्स की, वो अफेक्ट हो सकती हैं, हर बार नहीं, कई बार। The technique may often lead to several defect in the coating such as chipping and cracks, है ना। चिपिंग और क्रैक्स आ जाता है, टैबलेट परत फट गई है, कुन्ने टूट गए हैं तो बड़े गंदे से लगते हैं, टैबलेट देखने में बड़ी गंदी सी लगती है, तो वो फिर अच्छा नहीं लगता है, तो डिफेक्ट्स आते हैं कई बार। तो कोटिंग में, कोटिंग में आ रहे हैं। The coating process is complex compare to other process, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, जटिल प्रक्रिया है, and therefore a trained person is required to handle this process. इसीलिए हर बार एक ट्रेंड पर्सन ही चाहिए, ऐसा नहीं किसी को भी लगा दिया और कर दी कोटिंग। बात समझ में आ रही है? तो ये इसके बाद जब ट्रेंड पर्सन लगेगा तो उसको एडिशनल खर्चा देना पड़ेगा, फिर कॉस्टिंग बढ़ जाएगी दवाई की। तो इस तरीके से ये कुछ इसके डिसएडवांटेज हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जो तुम लिख सकते हो। बात समझ में आ गई? तो ये सब किसके बारे में ऊपर बात हो गई, कोटिंग टैबलेट, ठीक है। और इवन जो अपनी मॉडिफाइड टैबलेट्स हम पढ़ेंगे लास्ट पार्ट में, वो सब भी कैसी होती हैं, कोटिंग tablets ही होती हैं। वो सब भी कैसी होती हैं, कोटिंग tablets ही होती हैं। क्लियर है? अब बात करें अनकोटेड में, तो अनकोटेड में कुछ है ही नहीं, कोटिंग खत्म तो बचा क्या, मेन केमिकल और एक्सिपिएंट को मिला करके कंप्रेस कर दिया, बन गई टैबलेट, कोटिंग करनी नहीं है हमें। तो अ सिंगल लेयर और मोर देन वन लेयर, हाँ इसमें लेयरिंग हो सकती है, एक कंप्रेशन किया फिर दूसरा कंप्रेशन किया, तो लेयरिंग इसमें पॉसिबल है, ठीक है, लेकिन कोटिंग नहीं। तो अ सिंगल लेयर और मोर देन, है ना, जैसे कि हम लोग कर सकते हैं कि एक टैबलेट और एक दूसरा टैबलेट, दो को प्रेस कर दिया, लेकिन इसके ऊपर कोटिंग नहीं की। तो सिंगल लेयर और more than one layer of formulation that consist of active ingredients, जिसके अंदर एक्टिव इंग्रेडिएंट्स मतलब हमारा मेन केमिकल होता है एंड एक्सिपिएंट्स होते हैं, कंप्रेस्ड, इनको कंप्रेस किया जाता है एक साथ विदाउट एनी एडिशनल कोट और कवर, ठीक है। तो जो हमारे पास एक सिंगल लेयर और more than one layer of formulation, ठीक है, तो हम इसको सिंपल कह सकते हैं कि हमारे पास पाउडर होता है जिसके अंदर एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं, उसको हम एक लेयर या दो लेयर में कंप्रेस कर देते हैं without any additional coating. Simple हो गया अनकोटिंग का। अब चाहे वो कोटेड हो चाहे वो, अब देखो जो अनकोटेड टैबलेट है उसके ऊपर एडिशनल क्या, केवल कोटिंग तो एडिशनल हो रही है, बात बाकी तो सेम है, यानी कि कोटिंग हुआ चाहे अनकोटिंग हुआ, उन दोनों के बनने का तरीका सेम होगा। कोटिंग वाले में एडिशनली ऊपर से क्या कर दी जाती है, कोटिंग, लेकिन जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है वो दोनों की क्या रहेगी, सेम रहेगी। कोटिंग वाले में एक एक्स्ट्रा चीज क्या जुड़ जाती है, कोटिंग जुड़ जाती है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है?
अब थोड़ा सा यहाँ पे फटाफट difference between coated and uncoated tablet देख, देख लें हम लोग। तो अनकोटेड टैबलेट में क्या है, these tablet do not have any coating, इनके अंदर किसी भी टाइप की कोटिंग नहीं होती है। These tablets have coating and them, इस tablets में उनके ऊपर कोटिंग होगी। दे हैव रफ सरफेसेस, इनका सरफेस कैसा होता है, रफ। अब कोटिंग नहीं है तो पाउडर की वजह से खुरखुरापन सा लगता है। These have smooth and shiny surface, इनके सरफेस कैसे होते हैं, स्मूथ और शाइनी होते हैं। टैबलेट की बात करें तो ड्रग्स और एक्सिपिएंट, इन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। यहाँ पे जो टैबलेट बनती है उसमें ड्रग, एक्सिपिएंट और साथ में क्या होती है, कोटिंग होती है। अनकोटेड की बात करें, can not be classified as they have no coating, यहाँ पे हम क्लासीफाई नहीं कर सकते, शुगर कोटेड, एंट्री कोटेड, ऐसी क्लासीफाई नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ क्लासीफाई कर सकते हैं, film coated, sugar coated, enteric coated, यहाँ क्लासिफिकेशन पॉसिबल है। Prepared by compression of granules, यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, ग्रेन्यूल्स को कंप्रेस कर रहे हैं। Prepared by compression of granules, यहाँ तक process same and then coating, लेकिन एडिशनल में कोटिंग। तो ये बात समझना बेटा, स्टार्टिंग का पॉइंट जो है कंप्रेशन वो सेम रहेगा, केवल इसमें एक कोटिंग एक्स्ट्रा होती है। Only tablet punching machine is required, यहाँ पे केवल पंच करना है, टैबलेट तैयार। यहाँ पे पंचिंग मशीन के साथ साथ कोटिंग मशीन भी चाहिए हमें। As there is no coating therefore sealing, sub coating, syruping steps are absent. अब यहाँ पे कोई कोटिंग तो है नहीं, तो सील करने की जरूरत नहीं है। सब कोटिंग, कोटिंग में सब कोटिंग होती है, या सिरपिंग जो उसको बस सिरप चढ़ाया जाता है वो सब करना ही नहीं है। All these steps are present, ये सारे स्टेप यहाँ मौजूद होंगे क्योंकि हमको यहाँ कोटिंग करनी है। No need of tablet soaking in any medium before disintegrating test. एक डिसइंटीग्रेटिंग टेस्ट होता है जिसमें कि हम लोग देखते हैं टैबलेट कितनी देर में टूट जाती है। तो यहां पर तो कोटिंग है नहीं, तो टैबलेट को डायरेक्ट पानी में डाल देते हैं, चेक कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे कोटिंग है तो हमको पहले टैबलेट को डिसॉल्व करके रखना पड़ता है, जिससे कि उसकी कोटिंग क्या हो, टूट जाए, और फिर है ना रिक्वायर्ड टू डिसॉल्व, ताकि घुल जाए, थोड़ी सी कोटिंग उसके ऊपर की उतर जाए, तब जाकर के चेक की जाती है कि कितनी देर में वो एब्जॉर्ब हो रही है, घुल रही है, टूट रही है। ठीक है, disintegration time within 15 minute, disintegration 15 minute का डिसइंटीग्रेशन टाइम, फिल्म कोटेड होगा तो 15 मिनट, शुगर कोटेड होगा तो 60 मिनट है, एंट्री कोटेड होगा तो 2 घंटे का टाइम लगता है। डिसइंटीग्रेट इन स्टमक, ये टूट जाती है पेट के अंदर। Disintegrating location depends on coating, यहां पर डिसइंटीग्रेशन लोकेशन <coughs> कोटिंग पर डिपेंड करेगा। ये वाली स्टमक में टूट जाएगी, ये थोड़ा सा कहां चली जाएगी, स्टमक के बाहर चली जाएगी, तो बिल्कुल इंटेस्टाइन में चला जाएगा। ठीक है, no film oblique coating defect are seen, यहाँ कोटिंग नहीं है तो किसी टाइप का कोटिंग डिफेक्ट भी नहीं है। यहाँ पे फिल्म और कोटिंग डिफेक्ट दिखाई पड़ेंगे क्योंकि यहाँ पर जैसे कि ब्लिस्टरिंग मतलब कोटिंग कई बार फूल जाती है, इस टाइप के डिफेक्ट दिखाई पड़ सकते हैं क्योंकि यहाँ पर कोटिंग हो रखी है। तो सिंपल है, कोटेड और uncoated, very important question again है ना, इनका डिफरेंस पूछा जाता है, तो ये तुम लोगों को नोट करना है। अब बात करें टैबलेट मैन्युफैक्चरिंग की, ठीक है ना। अब चाहे कोटेड हो चाहे अनकोटेड हो, मैन्युफैक्चरिंग सेम है, मैन्युफैक्चरिंग का तरीका सेम ही होगा, केवल कोटेड वाले में एक एडिशनल कोटिंग चढ़ा दी जाती है स्प्रे करके, खेल खत्म। आगे आते हैं। अब क्या, regardless of whether a tablet is manufactured by direct compression. अब एक तो तरीका यह है कि हमने क्या किया, जो पाउडर तैयार था उसको डायरेक्ट कंप्रेस कर दिया, और granulation, या फिर हम लोग उस पाउडर को ग्रेन्यूल में बदल देते हैं। अब ग्रेन्यूल की जरूरत क्यों पड़ती है उसके बारे में भी अभी डिस्कस करेंगे। प्रोसेसिंग एड्स, दोनों के केस में जो सहायक होते हैं, जो हेल्पर होते हैं, उनकी जरूरत पड़ती है। और ये जो सहायक और हेल्पर होते हैं टैबलेट बनाने के लिए, इनको हम लोग क्या कहते हैं? एक्सीपिएंट्स कहते हैं। क्या कहते हैं? एक्सीपिएंट्स। एंड आर आइदर, गलत है, and called excipient, and they are called excipient and they are, they are आ जाएगा। ये क्या होते हैं? They are कौन कौन है? डाइल्यूएंट्स। अब देखो डाइल्यूएंट्स क्या है, कौन कौन इस्तेमाल होते हैं? एक्सीपिएंट्स, ये भी अगेन टैबलेट मैन्युफैक्चरिंग में इंपॉर्टेंट है, कौन कौन चीजें इस्तेमाल होती है। डाइल्यूएंट क्या काम करता है? Simply an ingredient that is used, जिसका इस्तेमाल होता है as a bulking agent, bulk बढ़ाता है, to make a tablet large enough to handle and swallow. अब मान लो हमें 5 मिलीग्राम टैबलेट है, बहुत इतना सा पाउडर है, तो उसकी पंचिंग भी मुश्किल है और उसकी हैंडलिंग भी मुश्किल हो जाएगी। तो हम लोग क्या करते हैं, उस 5 मिलीग्राम को थोड़ा सा इस डाइल्यूएंट बल्किंग एजेंट से मिला देंगे तो थोड़ा सा पाउडर ज्यादा होता है, तो एक बड़ी टैबलेट बन जाती है। ठीक है, बात समझ में आ गई। एग्जाम्पल बात करें तो microcrystalline cellulose, lactose, dicalcium phosphate, ये सब क्या है? डाइल्यूएंट है जिनका हम लोग इस्तेमाल करते हैं। Lubricants, lubricants are materials that lubricate powder mixes. जो पाउडर को मिक्स कर रहे हैं उन्हें लुब्रिकेट कर देता है, चिकना बनाएगा जिससे कि इजीली फ्लो करें वो। एंड एड टैबलेट इजेक्शन, और जब टैबलेट बन जाती है तो लुब्रिकेशन चिकना होने की वजह से वो मशीन से इजीली बाहर आती है, वरना जिस खांचे में वो बनती है प्रेस होकर उस खांचे में चिपक सकती है। बात समझ में आई। विदाउट लुब्रिकेशन पाउडर में स्टिक टू द पंचेस, जो पंचिंग मशीन होती है इस तरह पंचिंग करती है, वहां पे पाउडर चिपक सकता है। Specially if it is too moist, अगर वो प-, पंचिंग मशीन हल्की सी भी गीली है या बहुत ज्यादा गीली है किसी वजह से, तो वहां पर क्या है वो पाउडर जो है वो चिपक सकता है। बात समझ में आ रहा है? ठीक है, ओके। एग्जाम्पल क्या है यहाँ पे बात करें तो magnesium stearate, stearic acid, talc, talc अपना पाउडर जो होता है, ठीक है। डिसइंटीग्रेंट्स पता ही है, जो पेट में जाके दवाई को तोड़ने का काम करेंगे। अब material to promote disintegration of the tablet, एक ऐसा मटेरियल जो डिसइंटीग्रेशन को प्रमोट करेगा जिससे कि टैबलेट टूटे पेट में जाकर के व्हेन स्वेलेड, जब निगल ली जाती है तो पेट में जाकर उसे टूटना है। Enhance water penetration by wicking effect, ठीक है ना, ये क्या करता है, पेनेट्रेटिंग इफेक्ट, यानी कि जो हमारी बॉडी के अंदर पानी है, लिक्विड है, उसको टैबलेट के अंदर घुसने में हेल्प करता है। इंक्रीज पोरोसिटी, थोड़ा सा टैबलेट को पोरस, हमको दिखती नहीं है लेकिन उसके अंदर छेद से होते हैं, बहुत माइक्रोस्कोपिक होल्स होते हैं जिसके अंदर पानी इजीली घुस जाता है, इसलिए पोरोसिटी क्रिएट करता है। Swells in contact with water, और जो डिसइंटीग्रेंट्स होते हैं पानी कॉन्टैक्ट में आके फूल जाते हैं, जब फूलेंगे तो टैबलेट टूट जाएगी। एंड ब्रेक कोहेसिव बॉन्ड, जिसकी वजह से क्या होता है, जो दवाइयों के पाउडर के बीच में जो कोहेसिव बॉन्ड्स हैं, जो उनके बीच में बॉन्डिंग है, उसको तोड़ने में हेल्प। जब ये फूलेगा तो फोर्स लगाएगा, उनकी बॉन्डिंग को तोड़ देगा, पूरी टैबलेट टूट फूट जाती है। फिर एग्जाम्पल में कौन कौन है, स्टार्च, Cross carmellose, sodium, sodium starch glycolate और, आ, क्रॉस पोविडोन, ठीक है ना, इसके नाम है ये, एग्जाम्पल एक एक याद कर सकते हो। Glidant, glidant are material that improve the flow of powder, powder के फ्लो को, यानी कि जब हम मिलाते हैं तो ऐसा ना हो कि वो मतलब चिपक जाता है। कई बार देखा होगा तुम लोग ज्यादा गौर से देखना, जैसे कि अपना आटा, आटे को ऐसे उठाओ, ऐसे लिड़ाओ तो कभी ऐसे लुढ़काओ तो कभी थोड़ा गिरेगा, कभी बहुत ज्यादा गिर जाता है। वहीं पे अगर तुम चीनी उठाओ या नमक को उठाओ चम्मच से और ऐसे गिराओ तो एक फ्लो में चलता रहता है चीनी या नमक, तो फ्री फ्लो कहते हैं उसको हम लोग। तो फ्री फ्लो होना चाहिए जिससे कि हम जितनी क्वांटिटी चाहते हैं उतनी क्वांटिटी हमको मिलती रहे। चिपका रहेगा पाउडर तो फिर क्या है, कभी कम गिरेगी क्वांटिटी, कभी ज्यादा गिरेगी क्वांटिटी, तो उसमें क्या है मैन्युफैक्चरिंग में दिक्कत आ सकती है। तो फ्लो ऑफ पाउडर मिक्सेस, जो पाउडर मिक्स किया जा रहा है उनके फ्लो को बढ़ा देता है। An example is colloidal silicon dioxide. Most powder without the aid of flow agent simply cannot flow at speed required for high speed tableting. जब बहुत जल्दी जल्दी टैबलेटिंग करनी होती है तो जिस रफ्तार से हम चाहते हैं कि पाउडर फ्लो करे उस रफ्तार से नहीं गिरेगा अगर हम लोग ग्लाइडेंट का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो। क्लियर है बातें? ठीक है। Binders, a material that imparts cohesive to the formulation. Binders क्या है? जो बांधने का काम करेगा। जो मॉलिक्यूल, हम ये भी तो चाहते हैं कि वो जो पाउडर है आपस में बंध भी तो जाए, ठीक है, तो हर एक चीज का इस्तेमाल होता है। Helps bind powder particle into granules. अभी ग्रेन्यूल्स की बात करेंगे तो ग्रेन्यूल्स जब बनते हैं, मान लो ये पाउडर है ढेर सारा, हम चाहते हैं छोटे-छोटे से ग्रेन्यूल्स बन जाए, यानी तुम इसको ऐसे समझ सकते हो, चीनी को पीस दो तो क्या बन जाता है उसका बुरादा जैसा बन जाता है ना, उसको क्या बोलते हैं, बूरा बोलते हैं, जो एकदम पाउडर फॉर्म में हो जाएगी। तो चीनी, पिसी हुई चीनी पाउडर है और चीनी है ना, तो ये है शुगर पाउडर, अगर समझ पा रहे हो तो, जो तुम लोग तुम्हारे डेली लाइफ में तुम लोग देखते हो, and this is sugar crystal. तो शुगर क्रिस्टल हमारा हो गया ग्रेन्यूल्स, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ग्रेन्यूल्स, और इसको पाउडर को हम लोग क्या बोलेंगे, शुगर पाउडर, पाउडर है। चीनी को पीस दो तो पाउडर बन जाता है, तो वो नहीं चाहिए हमें, हमें ग्रेन्यूल्स की कई बार जरूरत पड़ती है, कई बार क्या हमेशा ही पड़ती है, देखेंगे अभी उसे डिटेल में। तो पार्टिकल्स को ग्रेन्यूल्स में बदल जाता है during granulation, helps bind granules. अब जो बाइंडर्स है ना ये, ये इन ग्रेन्यूल्स को आपस में जोड़ने का काम करेंगे जब हम लोग टैबलेट बनाते हैं। क्लियर है? Helps bind granules together during the compression process. Example include hydroxypropyl methyl cellulose, ठीक है, HPMC in water, starch paste in warm water, gelatin, polyvinyl pyrrolidone यानी पीवीपी। तो बाइंडर्स का यहाँ पे जिक्र आ गया। तो यहाँ पे जितने हमने इस्तेमाल किए एक्सिपिएंट्स, उन सब का तुम्हें डेफिनेशन तो पता होनी चाहिए और एक एक एग्जांपल पक्का पता होना चाहिए, आ सकता है, इंपॉर्टेंट है। अब बात कर लें जरा हम लोग granulation की, ठीक है ना।
तो granulation क्या है? Granulation is the process of particle enlargement by agglomeration technique. ये जो छोटे छोटे पाउडर्स थे इनको हम लोग क्या कर दिया, बड़ा कर दिया, एग्लोमरेशन आपस में जोड़ जोड़ करके टेक्निक का इस्तेमाल किया, ठीक है। Is one of the most significant unit operation, ये भी एक यूनिट ऑपरेशन है, ठीक है। Granulation in the production of pharmaceutical dosage forms, mostly tablets and capsules. कब, कौन सी dosage form? टैबलेट और कैप्सूल जब बनाते हैं तो उसके अंदर हमें ग्रेन्यूल्स की जरूरत पड़ती है और उन ग्रेन्यूल्स को बनाने के लिए हम लोग granulation टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं। उसमें सिंपली क्या है, granulation में हम लोग कर क्या रहे हैं, जो पाउडर है बिल्कुल पाउडर फॉर्म होता है उसको हम लोग छोटे-छोटे दाने यानी ग्रेन्यूल्स में कन्वर्ट करते हैं। Granulation process transfer fine powder, fine मतलब एकदम पिसा हुआ, एकदम पिसा हुआ, ठीक है, into free flowing dust free granules. Free flowing जो इजीली फ्लो करते हैं, जैसे मैंने बताया था चीनी जो, जो दाने हैं वो इजीली फ्लो करते हैं, लेकिन पिसी हुई चीनी जो होगी पाउडर के फॉर्म में वो इजीली फ्लो नहीं करेगी, ठीक है। Dust free granules that are easy to compress, और ग्रेन्यूल्स को कंप्रेस करना भी क्या है, आसान होता है कंपेयर टू पाउडर, क्योंकि पाउडर के बीच में एयर वगैरह ट्रैप रहती है तो बड़ा दिक्कत आता है, ठीक है। अब granulation process can be divided in two types, इसको हम दो टाइप्स की कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। Wet granulation that utilize a liquid in the process and dry granulation. तो हम लोग इसको डिवाइड कर सकते हैं wet granulation, गीला जहां पे हम लोग मॉइस्चर का इस्तेमाल करेंगे, एंड आ dry granulation, यहां पे हम लोग किसी भी टाइप का, सॉल्वेंट या लिक्विड का इस्तेमाल नहीं करेंगे, that requires no liquid. The type of process selection requires thorough knowledge. हमको कौन सी प्रोसेस अपनानी है, wet granulation या dry granulation, इसके लिए थॉरो नॉलेज, एक अच्छी नॉलेज होनी चाहिए of physiochemical property of the drug, drugs की प्रॉपर्टी क्यों लेकर के, क्यों? क्योंकि जब हम लोग, अ, wet granulation करेंगे तो उसमें हीट देकर के हमें सुखाना भी होता है, हीट से कई बार कुछ मेडिसिन खराब भी होती है, ठीक है। Physiochemical properties of the drug and excipients, excipients और ड्रग्स दोनों की हमको फिजिकोकेमिकल प्रॉपर्टीज अच्छे से पता होनी चाहिए, तब हम लोग डिसाइड करते हैं कि हमें wet granulation इस्तेमाल करना है या ड्राई करना है, ठीक है। Among currently available techniques, spray drying, roller compaction, high shear mixing and fluid bed granulation are famous. कौन कौन सी granulation टेक्निक्स आजकल फेमस है तो उनके नाम दे दिए यहाँ पे मैंने। थ्री, अब देखो ये हो गया granulation. अब क्या है, यहां से जो आगे पार्ट स्टार्ट हो रहा है कि हम लोग टैबलेट बनाएंगे कैसे, तो तीन तरीके हैं टैबलेट बनाने के। हमको क्या करना है, three principles method for preparing powder formulations for compression. तीन तरीके से बना सकते हैं। डायरेक्ट कंप्रेशन, यानी कि हमने यहां पर क्या किया, जो पाउडर है उसको डायरेक्टली कंप्रेस कर देंगे, डायरेक्टली क्या कर देंगे, कंप्रेस कर देंगे। और दूसरा क्या है, हम पहले उन्हें ग्रेन्यूल्स में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, या तो वेट या ड्राई, और ग्रेन्यूल्स में कन्वर्ट करने के बाद फिर टैबलेट बनाएँगे। बात समझ में आ गई? पाउडर को डायरेक्टली कंप्रेस कर देंगे, टैबलेट बना देंगे, या फिर पहले ग्रेन्यूल। तो आजकल डायरेक्ट कंप्रेशन वाला टेक्निक लगभग लगभग खत्म है, ग्रेन्यूल वाला ही क्या किया जाता है, फॉलो किया जाता है। क्लियर है? चले फटाफट पढ़ लें। तो डायरेक्ट कंप्रेशन वेरी सिंपल है, this is ideal option but is rarely achievable due to, ये एक आइडियल कंडीशन है, कुछ ज्यादा करना नहीं पड़ता, हमें एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, लेकिन बहुत मुश्किल होता है इसको कर पाना। <clears throat> क्यों? एक्टिव पार्टिकल साइज और density mismatch with excipient causing poor homogeneity, क्योंकि तो पाउडर फॉर्म में होता है और एक्सीपिएंट कई बार क्या होते हैं, छोटे बड़े होते हैं, मोटे पतले होते हैं, तो उनके साथ उनकी मिक्सिंग में ना दिक्कत आती है। दूसरा, large quantity per tablet of poorly compressible active resulting in weak friable tablets. Large quantity per tablet, अगर बहुत बड़ी क्वांटिटी में हमको कंप्रेस करना है तो पुअरली कंप्रेसिबल, ये क्या होती है, पाउडर उतना अच्छा कंप्रेस नहीं होता है, और पुअरली कंप्रेस होगा तो एक्टिव, एक्टिव मतलब जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स है वो पुअरली कंप्रेस हो रहे हैं, अच्छे से कंप्रेस नहीं हो रहे हैं, resulting in weak friable tablet. इसकी वजह से कमजोर, कमजोर और मुलायम टैबलेट बनेगी, जिसको क्या है, कभी हम ऐसे गिरा रहे हैं या पैकिंग कर रहे हैं तो उसमें टूट फूट जाएँगी, ठीक है। तो ये दो बड़ी प्रॉब्लम आती है इनके साथ डायरेक्ट कंप्रेशन के केस में। अब problem associated with direct compression, क्या क्या प्रॉब्लम है? If the material is powder rather than granule, अगर क्या है मटेरियल पाउडर है, ग्रेन्यूल नहीं है, तो क्या होगा, it will have poor flow. मैंने बताया था अभी ऊपर कि पाउडर को ऐसे गिराओ और दानों को ऐसे गिराओ, दाने बड़े नहीं, बहुत महीन दाने होते हैं, तो जो दानों का फ्लो होता है वो काफी अच्छा होता है। तो poor flow characteristics which can lead to uneven tablet weight, इसकी वजह से क्या टैबलेट कहीं पे पाउडर कम गिर रहा है, कहीं ज्यादा गिर रहा है, तो वेट प्रॉपर नहीं आएगा। The pressure transmission through powder mass is poor. अब पाउडर को जब दबाया जाता है ना, तुम कभी ये देखना, मैं बताता हूं कि जो अपनी चीनी होती है, चीनी का कभी तुम कनस्तर भरते हो तो वो एक तार पूरा भरता है, वहीं पे तुम कभी पिसा हुआ आटा लेके आओ और उसको अपने बर्तन में भरो पूरा आटा 15-20 किलो, तो तुम्हें दबाना पड़ता है, कभी यहां से दबा रहे हो, कभी यहां से दबा रहे हो, और वो एक तार नहीं दबता है। ये मेरा एग्जाम्पल समझ पा रहे हो? चीनी के दाने जब तुम बड़े कनस्तर में भरते हो तो वो हिला दो पूरा एक, एक समान हो जाता है, लेकिन वहीं पे जब पिसा हुआ आटा लेके आते हो तो उसको जब भरते हो कनस्तर में बोरी से निकाल करके, तो वो एक तार नहीं होता। तो पाउडर और क्रिस्टल में यही दिक्कत आती है, क्रिस्टल बेटर है। तो वही कह रहा है द प्रेशर ट्रांसमिशन, जब हम प्रेशर लगाते हैं तो एक तार नहीं होता, जब लगाते हैं कहीं ज्यादा लगेगा कहीं कम लगेगा। Through a powder mass is poor due to low packing, उनकी पैकिंग उतनी अच्छी नहीं होती है क्योंकि कहीं पर हवा भरी है कहीं कुछ है, तो पैकिंग अच्छी से नहीं है, तो प्रेशर कहीं कम लगा रहा है कहीं ज्यादा लगाना पड़ रहा है, तो दिक्कत है।
Okay, consequently particle do not knit together very readily. इसकी वजह से क्या होता है, पाउडर्स आपस में अच्छे से जकड़ते नहीं है और फिर आगे जाके जो टैबलेट बनेंगी वो कमजोर बनती हैं। Powders specially fine ones, powder जो कि बहुत ही महीन होते हैं, tend to blow out of the die. Die मतलब खांचे, खांचे में जब पंचिंग होगी इस तरीके से पाउडर ऐसे उड़ेगा, है ना, ऐसे पाउडर मारो तो ऐसे उड़ता है। At the top and seep out at the bottom, या फिर क्या होगा, पाउडर क्या है ऐसे जो है ना, ऐसे देखो सस्पेंशन में कई बार नीचे की तरफ बैठ जाता है, तो या तो ऐसे उड़ेगा या नीचे की तरफ बैठ जाएगा तो दिक्कत करेगा। Dusty powder tend to mix with oil और ग्रीस, है ना, मशीन में ऑयल ग्रीस रहता है तो उसमें उससे वो पाउडर मिक्स हो सकता है and eventually cause sticking of the punches, और जो पंचेस होते हैं उनको क्या कर देगा, वो चिपचिपा कर देगा इन द डाइज और ट्यूरेट बोर्ड्स, जो बोर्ड्स होते हैं वहां पर चिपचिपापन आ जाएगा। Powder containing two और मोर कंपोनेंट्स में सेग्रीगेट, और क्या हो सकता है जो पाउडर के अंदर दो या दो से ज्यादा कंपोनेंट है वो बाद में क्या हो सकते हैं, क्योंकि अच्छे चिपकेंगे नहीं तो क्या हो सकते हैं, वो अलग-अलग हो सकते हैं। एक्चुअली ये लाइन यहां आनी चाहिए थी, ठीक है, वो लास्ट इसके बाद वाली लाइन है। ये बात समझ में आई क्या क्या प्रॉब्लम आती है डायरेक्ट कंप्रेशन से। Okay, advantage of direct compression की बात करें अगर हम लोग, कुछ फ्यू स्टेजेस इन्वॉल्व, कुछ ही स्टेज इन्वॉल्व होती हैं। लो हैंडलिंग कॉस्ट, उनका हैंडलिंग कॉस्ट बहुत कम है, हैंडल करने के लिए ज्यादा पैसा नहीं लगता है। लॉसेस बहुत कम होता है, नियर जीरो। नो वाटर और हीट इन्वॉल्व, कोई भी पानी या हीट इन्वॉल्व नहीं होती है। रिड्यूसेस, कोई भी हीट इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है ना, लेकिन, अ, granulation में इस्तेमाल होगी। Reduces the risk of degradation of the active, यहाँ पर क्या है, क्योंकि हीट इस्तेमाल नहीं है, पानी इस्तेमाल नहीं है, तो जो एक्टिव है, एक्टिव मतलब जो हमारा मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है उसका डिग्रेडेशन खराब होने के चांस ना के बराबर होते हैं। ना वो तो होगी बात कंप्रेशन की। अब बात हो रही है कि वाई ग्रेनुलेट, हमें ग्रेनुलेट करने की जरूरत क्यों है। तो कह रहा है to improve the powder flow, जैसे मैंने बताया दानेदार चीनी होती है बहुत इजीली फ्लो करती है। टू इंप्रूव कंप्रेसिबिलिटी, मैंने बताया था कनस्तर में जब भरते हो तो वो कंप्रेस बहुत आसानी से अच्छे से होते हैं। रिड्यूस फाइन्स, फाइननेस, पाउडरपन उसका कम हो जाता है। To control tendency of powder to segregate, ठीक है, पाउडर्स की जो अलग-अलग होने की टेंडेंसी है, जब हम इन, आ, ग्रेन्यूल्स को आपस में चिपकाते हैं तो ग्रेन्यूल्स जल्दी से अलग नहीं होते हैं। कंट्रोल डेंसिटी, डेंसिटी कंट्रोल रहती है, एक समान डेंसिटी रहेगी हर जगह। To capture and fuse small quantities of active granule, जो बहुत ही महीन महीन से मॉलिक्यूल्स हैं या पाउडर फॉर्म है वो आपस में चिपक जाते हैं, जिससे कि क्या है एक समान हमारा ड्रग मेंटेन रहेगा और वो दाने जो रहेंगे वो एक समान चलेंगे, ठीक है ना। To capture and fuse small quantities of active material, जो छोटे छोटे पार्टिकल इधर उधर उड़ जाते हैं वो भी आपस में चिपके रहेंगे और हमारा जो दवाई है वो प्रॉपर बनेगी। तो देखो मैंने यहाँ पर एक पाउडर लिया, शायद तुम अब यहाँ समझ पाओ, ये आटे वाला पाउडर हो गया और ये चीज दाने नुमा पाउडर हो गया, ठीक है ना। तो ये दानेदार चीज बहुत इजीली फ्लो करती है, बहुत महीन होते हैं, बहुत महीन दाना समझ सकते हो, जस्ट लाइक तुम्हारा जो नमक का दाना होता है, है ना, कुछ वैसा ही होता है, उससे भी और महीन कर सकते हैं हम लोग। और ये पाउडर है, तो पाउडर और ग्रेन्यूल्स में अंतर समझ में आ रहा है।
क्लियर क्लियर है बातें? चलें आगे, फटाफट देख लेते हैं अब हम लोग wet granulation. Granulation का तरीका है जिसमें हम लोग वेट, उसको लिक्विड का इस्तेमाल करके गीला करके बनाते हैं। तो wet granulation involve the massing of mix, massing of mix, mixture का मास तैयार करते हैं, है ना, ये पाउडर से मिक्सचर का एक मास तैयार करते हैं ऑफ ड्राई प्राइमरी पाउडर। ये प्राइमरी पाउडर है, primary powder particle using a granulating fluid. हम लोग यहां पर एक ग्रेनुलेटिंग फ्लूइड का इस्तेमाल करते हैं। The process of adding a liquid solution to powder. तो ग्रेनुलेटिंग फ्लूइड मतलब जो प्रोसेस है ऐड करना लिक्विड सॉल्यूशन को पाउडर में। तो ग्रेनुलेटिंग फ्लूइड मतलब एक ऐसा लिक्विड जो पाउडर में इस्तेमाल किया जाएगा जिससे कि हमारा पाउडर ग्रेन्यूल में चेंज हो जाएगा। The fluid contains a solvent, fluid के अंदर एक सॉल्वेंट होता है विच मस्ट बी वोलेटाइल, जो कि क्या होता है, वोलेटाइल होता है। जो हम लिक्विड मिलाते हैं पाउडर को ग्रेन्यूल में डालने के लिए, उसमें एक ऐसा सॉल्वेंट होता है जो वोलेटाइल होता है, यानी कि जब वो चिपका देगा दानों को उसके बाद वो उड़ जाएगा, जस्ट लाइक पेट्रोल, गीला करके चिपका देगा फिर वो उड़ जाता है, ठीक है। Must be volatile so that it can be removed by drying, जिससे कि जब हम सुखाएंगे तो इजीली वो उड़ जाए। एंड बी नॉन टॉक्सिक, उसको नॉन टॉक्सिक होना है, टॉक्सिक हो तो फिर दिक्कत हो जाएगी। टिपिकल लिक्विड इंक्लूड, कौन कौन से लिक्विड इस्तेमाल करते हैं हम लोग ग्रेनुलेटिंग फ्लूइड में? वाटर हो गया, इथेनॉल हो गया, आइसोप्रोपेनॉल हो गया, ठीक है, आइदर अलोन और इन कॉम्बिनेशन, या तो ये अकेले इस्तेमाल होंगे या कॉम्बिनेशन में इस्तेमाल हो जाते हैं। The granulation liquid may be used alone, जो granulation लिक्विड है या तो अकेले यूज होंगे और more usually as a solvent containing a dissolve adhesive, या तो पानी खुद ही अकेला इस्तेमाल हो जाएगा या इसके अंदर हम लोग एक एडहेसिव डाल देते हैं। कारण क्या होता है, पानी जैसे मैंने बताया था एक मिट्टी है, पानी डालो मिट्टी का गोला बना दो, जैसे पानी उड़ेगा गोला बना रहेगा, लेकिन जैसे टच करोगे मिट्टी का ढेला फूट जाता है। और उसी पानी में अगर मैं थोड़ा सा एक एडहेसिव, एक ग्लू डाल दूं, चिपचिपापन डाल दूं, एक ऐसी चीज डाल दूं जो मिट्टी के पार्टिकल को चिपका दे, तो पानी भी उड़ भी जाएगा और मिट्टी का पार्टिकल बाद में फूटेगा भी नहीं। तो हम लोग यहां पर भी वही इस्तेमाल कर रहे हैं कि उसके अंदर जो हमारा ग्रेनुलेटिंग फ्लूइड है उसमें एक एडहेसिव डाल देते हैं, also refer to as binders और बाइंडिंग एजेंट कहते हैं इनको हम लोग, which is used to ensure particle adhesion, जो ये सुनिश्चित करता है कि पार्टिकल्स आपस में चिपक जाएं once the granule is dry. जब ग्रेनुल सूखेगा, ये पानी या इथेनॉल वगैरह जब उड़ जाएगा तो उसके बाद पार्टिकल आपस में चिपके रहें, यह ये जो हमारा एडहेसिव है ये सुनिश्चित करता है। Water is commonly used for economic and ecological reason, पानी जनरली इस्तेमाल करते हैं, इकोनॉमिक सस्ता पड़ता है और इकोलॉजिकल सेफ है हमारे लिए, ठीक है ना, कोई टॉक्सिक नहीं है। इसका डिसएडवांटेज क्या है, as a solvent are that it may adversely affect drug stability. Water है हाइड्रोलिसिस कर सकता है, ड्रग के मॉलिक्यूल को तोड़ सकता है। वाटर क्या करता है, इसका डिसएडवांटेज क्या है, ड्रग की स्टेबिलिटी पर अफेक्ट डाल सकता है, causing hydrolysis of susceptible product. अगर कोई प्रोडक्ट उसमें ऐसा है जो पानी से मिलकर टूट जाता है पानी की वजह से, तो उसकी स्टेबिलिटी खराब हो सकती है। And it needs a longer drying time than do organic solvent. तो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के कंपैरिजन में, जस्ट लाइक इथेनॉल वगैरह उसके कंपैरिजन में इसको सूखने के लिए भी थोड़ा सा ज्यादा टाइम चाहिए होता है, ये इसका डिसएडवांटेज है।
आगे आते हैं, organic solvents are used when water sensitive drugs are processed. Organic solvents कब इस्तेमाल होंगे? जब वाटर सेंसिटिव ड्रग इस्तेमाल किए जाते हैं, ठीक है, तब हम लोग ऑर्गेनिक सॉल्वेंट का इस्तेमाल करेंगे। जो ड्रग पानी से खराब हो सकते हैं तो पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, ठीक है, as an alternative to dry granulation, ठीक है, और when a rapid drying time is required, ठीक है, जब बहुत जल्दी सुखाना हो या फिर dry granulation नहीं करनी है हमको, तो हम लोग ऑर्गेनिक सॉल्वेंट का इस्तेमाल करते हैं उस केस में जहां पर पानी से ड्रग्स हमारी खराब हो सकती है। Water mixed into the powders, पानी को मिक्स करते हैं पाउडर में, कैन फॉर्म बॉन्ड, ठीक है, जो पानी को, अब देखो यहाँ प्रोसेस समझो क्या हो रही है, यहाँ पर क्या मेरे पास प्रोसेस है, water mixed into the powder, पानी को मिक्स किया पा-, पाउडर में, can form bonds between the powder particles, ठीक है ना, पा-, उसमें क्या हो गया, जो पार्टिकल्स थे उनके बीच में बॉन्डिंग बन गई, ठीक है, पानी की वजह से। That are strong enough to lock them, इसकी वजह से वो आपस में चिपक जाते हैं, लॉक हो गए। However once the water dries, अगर पानी उड़ेगा the powders may fall apart, अब पानी जब उड़ेगा तो बॉन्ड खत्म हो जाएगा, पार्टिकल वापस से टूट सकते हैं। Therefore water may not be strong enough to create and hold a bond, तो पानी अकेला उतना सक्षम नहीं है कि वो बॉन्ड बना सके और पार्टिकल को जकड़ सके, ठीक है। पार्टिकल थोड़े से बड़े बड़े बना देता हूं मैं समझने के लिए पाउडर के पार्टिकल्स को। ओके, इन सच इंस्टेंस, ऐसी जगहों पर a liquid solution that include binder, यानी कि हम लोग बाइंडर का इस्तेमाल करते हैं, जिसको ऊपर मैं डिस्कस कर चुका हूं, जिसको कि हम लोग कहते हैं फार्मास्यूटिकल ग्लू, क्या कहते हैं, फार्मास्यूटिकल ग्लू भी कहते हैं, इज रिक्वायर्ड। पोविडोन की बात कर लें, which is polyvinyl pyrrolidone is one of the most commonly used pharmaceutical binder, सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला फार्मास्यूटिकल बाइंडर है। When PVP and a solvent water are mixed with powder, जब हम पीवीपी पानी और इसको इस्तेमाल करते हैं, मिला देते हैं, तो PVP forms a bond with powder. अब इस केस में क्या होगा, पीवीपी बॉन्डिंग बना लेगा, ठीक है, forms a bond with powder during the process and the solvent water evaporates. पानी उड़ भी जाएगा तो यहां पर जो ये पीवीपी है इसने बॉन्ड बना करके दोनों को क्या कर रखा है, चिपका रखा है, ठीक है। इस तरीके से हमारे ग्रेन्यूल्स बनके तैयार होते हैं, पाउडर चिपक जाते हैं और ग्रेन्यूल्स बनके तैयार हो जाते हैं। Okay, once the solvent of water has been dried, एक बार पानी जब सूख गया, and the powder have formed a more densely held mass, पानी सूख गया और पाउडर एक बहुत ही ज्यादा डेंस मास यानी कि अब ग्रेन्यूल्स में कन्वर्ट हो चुका है। Then the granulation is milled, उसके बाद ग्रेन्यूल्स को पिसाई के लिए, पिसाई मतलब एक तरह से मशीन में डाल देते हैं, ठीक है। This process result in formation of granules, और अब आगे जाकर के क्या बनता है, ग्रेन्यूल बन जाता है। तो इसका स्टेप समझते हैं, मीलिंग वाली जो बात आई है यहाँ पर, देखो ड्रग को हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले जो ड्रग होगा उसको पीस लेंगे, पाउडर बना लेंगे, फिर उसको ब्लड आपस में क्या करते हैं, मिला लेते हैं, एडजुवेंट जो भी एक्स्ट्रा चीजें डालनी होती है वो डाल लेते हैं उसके अंदर और मिक्सिंग कर लेंगे। फिर हम लोग इसके अंदर क्या डालेंगे, ग्रेनुलेटिंग लिक्विड पाउडर है अभी ये, अभी यहां तक क्या है मेरे पास, ये पाउडर है। तो ग्रेनुलेटिंग लिक्विड डालेंगे तो इससे क्या होंगे, आपस में चिपक जाएंगे। अच्छा, चिपकने से क्या होगा, कोई छोटा बनेगा, कोई मोटा बनेगा, कोई बहुत बड़ा बन जाएगा, इस तरह से ग्रेन्यूल्स बन जाएंगे। हम लोग उसको फिर क्या करते हैं, मिलिंग, एक तरह की छन्नी मान लो, उसके ऊपर ऐसे प्रेस कर देंगे तो इसके अंदर से एक खास शेप के पैलेट टूट टूट के नीचे आ जाएंगे, ठीक है ना। एक खास शेप साइज के, कुछ छोटे बड़े भी हो सकते हैं, कुछ बहुत महीन भी हो जाएंगे। ऐसा समझ लो कि एक छन्नी थी, उससे हमने इसको ऐसे प्रेस कर दिया तो नीचे से दाने दाने निकल के बाहर आ गए। पहले दाने बन गए, फिर उसमें से भी और बड़े बड़े दाने थे तो टूट जाएंगे और नीचे आ जाएंगे। फिर हम इसको क्या करेंगे, सुखा लेंगे। सुखाने के बाद छानेंगे, स्क्रीन करेंगे। हमें एक खास साइज के ही चाहिए। स्क्रीन में एक खास साइज के दाने जो हैं कलेक्ट कर लिए जाएंगे। उन्हीं दानों को आप मिला करके फाइनली लुब्रिकेंट डाल करके कंप्रेसर में डाला जाएगा और हमारी टैबलेट बन के बाहर आ जाती है। क्लियर है, ये बात समझ में आ गई? तो यहां पे हमने किसका इस्तेमाल किया है, लिक्विड का इस्तेमाल किया है। बाइंडर्स का इस्तेमाल होता है, पीवीपी एक एग्जांपल याद कर लोगे। Now dry granulation, dry granulation में हम लोग पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। The formation of granules by compacting powder, powder को ही बड़ी तेज प्रेस करते हैं। कभी तुमने देखा होगा ना, पाउडर को बड़ी तेज प्रेस करो तो वो चपटा होके चिपक जाता है। तो हम लोग यहां पे वही कर रहे हैं, granules by compacting powder mixture into large pieces और compact which are subsequently broken down और साइज डाउन। तो हम लोग उसे कॉम्पैक्ट करके बड़े बड़े पीसेस में, जैसे सूखी चीज को बहुत तेज दबा दो तो उसके बड़े बड़े चपटे चपटे खांचे से हो जाते हैं, ठीक है। फिर हम उसको वापस से क्या करेंगे, क्योंकि वो काफी जैसे पाउडर था, इसको हमने क्या कर दिया, प्रेस कर दिया। प्रेस करने से इसके बड़े बड़े साइज आड़े तिरछे से ऐसे बड़े बड़े साइज बनके तैयार हो जाते हैं, ठीक है। सब्सिक्वेंटली बाद में उसको हम तोड़ते हैं और साइज इनटू ग्रेन्यूल्स, हम लोग उसको थोड़ा सा क्या करेंगे, नेक्स्ट क्रश करेंगे और ग्रेन्यूल की साइज में तोड़ लेंगे। Often refer to as dry granulation, double compression और प्री कंप्रेशन, यानी कि हम उसको एक बार और कंप्रेस करते हैं जिससे कि वही छन्नी से छानते वक्त। Is a possible granulation method which however is not widely used in the manufacturing of tablet. आजकल बहुत ज्यादा इसका इस्तेमाल नहीं होता है। तो देखो थोड़ा सा प्रोसेस समझने की कोशिश करते हैं, लिखावट में शायद बात उतनी समझ में ना आई हो। तो देखो यहां से समझते हैं डायग्राम से। ये डायग्राम के ऊपर मैंने लिखा हुआ है। तो पहले ड्रग को पीस लेंगे, मिक्स कर लेंगे, एक्सिपिएंट्स वगैरह जो भी कुछ होगा अपने पास। फिर कॉम्पैक्शन, हम इसके रोलर के बीच में डालते हैं ना, तो यहां से क्या होगा, पतले पतले ऐसे जो बता रहा था ना मैं, कॉम्पैक्टन हो गया, तो यहां पर क्या है, पतले पतले से इसके शेप से पतले पतले चपटे चपटे से बन के आ जाएंगे। फिर हम इसको क्रश करेंगे, तोड़ेंगे। ये जो पतले पतले बड़े बड़े बन के आ गए, चपटे चपटे खांचे जैसे शेप जैसे ड्रग का तोड़ेंगे। तोड़ने के बाद इसे छानेंगे, उसी जाली से छानेंगे जितने दाने का साइज हमें चाहिए होगा। छन करके जो नीचे आ जाएगा उसको हम लोग वापस से ब्लेंड कर लेंगे। यहां पे हम पानी का इस्तेमाल नहीं किया, नो लिक्विड।
नो लिक्विड। बड़ा तेज हिट करके कंप्रेस करके हमने दानों को आपस में क्या कर दिया है, चिपकाया है, ठीक है। देन हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे ये टैबलेट प्रेस मशीन आ गया कंप्रेशन वाली, और फाइनली हमारा टैबलेट बाहर आ जाएगा। क्लियर है ना? तो इसी को मैंने ऊपर लिखा हुआ है। आगे आते हैं, एडवांटेज क्या है, dry granulation serve as lower cost method. इसका क्या है, थोड़ा सा कॉस्ट कम होता है for processing powder and powder blends. तो देखो टैबलेट बनने की दो ही मेथड है, यही या तो ड्राई या वेट या डायरेक्ट कंप्रेशन। इसके अलावा कोई और तरीका नहीं है। यानी जितनी भी टैबलेट हम पढ़ेंगे उनकी मैन्युफैक्चरिंग में इनमें से कोई भी एक स्टेप एक्सप्लेन कर सकते हो अगर मैन्युफैक्चरिंग के लिए लिखने का क्वेश्चन आएगा तो। It does not require the use of liquid binding agent, liquid binding agent की भी जरूरत नहीं है, which eliminate the need for separate moisture addition and material drying stages. तो यहाँ पे जो मटेरियल को ड्राई करने के लिए जो एक स्टेज एक्स्ट्रा चाहिए होती है हमको, यानी कि एक स्टेप चाहिए होता है या ऐड करने के लिए चाहिए होता है, वो सारे स्टेज यहाँ खत्म हो जाते हैं। Compare to wet granulation this distinction saves on material, labour and energy cost. अगर wet granulation से कंपेयर किया जाए तो ये जो granulation है ये बचाता है मटेरियल, ठीक है ना, लिक्विड वगैरह बचा लिया उसने, बाइंडर्स बचा लिया हमारा, लेबर कॉस्ट बचा ली और एनर्जी कॉस्ट बचा ली। मशीन में भाई बिजली वगैरह खर्च होती है, इस तरीके से ये कहीं ना कहीं एडवांटेज है इसके उसके ऊपर, वेट के ऊपर। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? ओके, तो ये अपना टैबलेट का पार्ट वन खत्म हो गया। इसके टोटल तीन पार्ट आएंगे, यही थोड़ा सा बड़ा था, इसको अच्छे से समझ लें। granulation वाला पार्ट वेरी इंपॉर्टेंट, वो हर जगह इस्तेमाल होगा, ठीक है ना। बात आगे तुम लोगों को पता ही है, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में आ ही जाएगा। ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है तो, और ये अपना ऐप है जिसका बहुत सारे बच्चे यूज कर रहे हैं, आप भी इसका यूज कर सकते हैं और फायदा ले सकते हैं। बाद बाकी पढ़ना बहुत जरूरी है, रिवीजन बहुत जरूरी है, पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.